So welcome to SHUKLA STUDY POINT. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHUKLA STUDY POINT में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे prachin itihaas के पेपर सेकंड के बारे में, यानी कि दूसरे पेपर के बारे में। दूसरे पेपर में आपको पढ़ना है artandarchitecture in ancient India, यानी कि आपको प्राचीन भारत में जो कला और जो स्थापत्य कला है उसके बारे में आपको समझना है। तो आइए जानने का प्रयास करते हैं कि आपकी परीक्षा में कहाँ-कहाँ से प्रश्न आएंगे। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय अयोध्या का पेपर लगा हुआ है कल, और उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा ये लेक्चर, तो आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। बाकी विश्वविद्यालय जिनकी परीक्षा ऑब्जेक्टिव होती है उनके लिए भी बहुत महत्वपूर्ण होगा, और खास करके ये अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों, अ, के लिए जो छात्र छात्राएं तैयार कर रहे हैं, खास करके डॉक्टर राम मनोहर लोहिया में दो घंटे की जो परीक्षा होती है उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और सफिशियंट है मात्र एक लेक्चर। तो आप इसको अंत तक जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि आपके लिए विधिवत तरीके से मैंने इसमें एक प्रकार से कई चीज़ों को शामिल करने का प्रयास किया। बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में चर्चा करने का प्रयास रहेगा। अब आइए जानने का प्रयास करते हैं कि आखिरकार ancient history में आपको सेकंड पेपर में जो पढ़ना है वहाँ से कौन-कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में बन सकते हैं। आइए बहुत ही बारीकी के साथ हर एक चीज़ को समझने का प्रयास करते हैं और जानने का प्रयास करते हैं। ठीक, क्लियर? जितने भी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं सभी लोगों को good evening, good evening all of you. एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा सभी लोग। चलें, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। सिंधु घाटी सभ्यता की चित्रकला के किन्हीं चार दोषों का वर्णन कीजिए, यानी चार दोष कौन-कौन से रहे हैं सिंधु घाटी में जो चित्रकला होती थी उसमें। पहला दोष है कि कठोरता की छाप नहीं है इसमें। दूसरा दोष है कि चित्रों में भद्दापन इसमें आपको नहीं दिखेगा। तीसरा दोष है कि चित्र कहीं-कहीं पर हमें भावपूर्ण दिखाई देते हैं। और चौथा दोष ये है कि चित्रों को खोद करके बनाया गया है जिसमें सुंदरता की छाप कम दिखाई पड़ती है। तो इस तरीके से सिंधु घाटी सभ्यता की ये चार दोष आपके समक्ष लिखे हुए हैं ऊपर, आप इनको नोट करना चाहें तो नोट कर लीजिए। बाकी एक, एक दो बार वीडियो को अगर देख लेंगे तो सारी चीज़ें आपकी क्लियर होती रहेंगी। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। दूसरा प्रश्न आप देखेंगे, सैंधव काल में रंग विधान का वर्णन कीजिए, यानी कि रंग विधान एक प्रकार से रंग योजना किस तरीके से होती थी। देखिए इस काल के चित्रों में लाल रंग से एक प्रकार से चित्रों को रंगा जाता था, काला रंग और सफ़ेद, ये तीन रंगों का प्रयोग एक प्रकार से बहुत अधिक मात्रा में आपको दिखेगा। परंतु हमें, अ, ठीकरों पर जो चित्र बने हुए दिखाई देते हैं वे काले रंग से ही बनाए गए हैं। इन चित्रों की आकृतियों को काले रंग से उभार करके बनाया गया है। पृष्ठभूमि में आप देखेंगे जैसे कि यानी बैकग्राउंड में इसके, तो उसमें हल्का रंग आपको मिलेगा, हल्का रंग भरा हुआ मिलेगा, ठीक है, जो देखने पर आंखों को अच्छा लगता है। तो आधार भी एक प्रकार से बढ़िया बनाया जाता था और जो चित्र बनाए जाते थे वो भी कलरफुल हुआ करते थे। ये सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में मैं बता रहा हूँ, ठीक है।
तो ये एक प्रकार से रंग विधान उस समय का था। बेसिकली लाल, काला और सफ़ेद ये बड़ा फेमस था, लेकिन जो ठीकरों पर जो चित्र मिले हुए हैं उनमें काले रंग के चित्र ज़्यादा हैं। तीसरा प्रश्न है, हड़प्पा में कौन सी कला विशेष रूप से उल्लेखनीय थी? तो हड़प्पा संस्कृति की अगर बात की जाए तो कई सारी कलाएं हड़प्पा सभ्यता में आपको विशेष रूप से देखने को मिलती हैं, जिनमें से आप वास्तुकला एक प्रकार से देख पाएंगे। तो वास्तुकला भी सिंधु घाटी सभ्यता के लोग वास्तुकला में भी निपुण थे, यानी कि घर वर कैसे बनाया जाता है सारी चीज़ें वो जानते थे। इसके अलावा मूर्ति कला, मूर्ति बनाना भी जानते थे, चित्रकला यानी चित्रकारी करना भी जानते थे सिंधु घाटी के लोग। इसके अलावा धातु की जो है रचनाएं बनाते थे, धातुओं की बहुत सारी मूर्तियां बनाने का प्रयास करते थे। आप कांस्य की नर्तकी की मूर्ति देख लें, चाहे आप विशाल स्नानागार और अन्नागार देख लें, या फिर आप रोड वगैरह देख लें, सिंधु घाटी सभ्यता के समकोण पर सारे रोड काटते हैं, नाली ढकी हुई आपको मिलेगी, यानी स्वच्छता वगैरह सब कुछ है। और कला में तो बिल्कुल निपुण थे और वास्तुशास्त्र के हिसाब से सारी चीज़ें फिट किया करते थे, बनाते थे। इसके अलावा आप देखते हैं पाषाण कला, पत्थरों का ज्ञान था, पत्थरों पर चित्रकारी करना, पत्थरों एक पत्थरों के एक प्रकार से चित्र बनाना, पत्थरों की मूर्तियाँ बनाना, ये सभी जानते थे। गुड़िया निर्माण कला भी इनको आती थी। इसके अलावा मुद्रा निर्माण कला भी जानते थे। लेखन कला में भी एक प्रकार से निपुण थे। संगीत और नृत्य कला भी एक प्रकार से जानते थे और कलागत विशेषताएं इनकी बहुत सारी रही हैं। तो ये तमाम प्रकार की कलाओं से निपुण रहे हैं हड़प्पावासी या हड़प्पा सभ्यता के लोग। ठीक है, चौथा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। चौथा नंबर प्रश्न है, सिंधु घाटी की चित्रकला की किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। आपको मैं बता दूं, हड़प्पा सभ्यता, और आप सोचते हैं हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, ये सब क्या है। देखिए, इस सभ्यता का बेसिकली नाम है सिंधु घाटी सभ्यता। क्या नाम है भैया? सिंधु घाटी सभ्यता। और सिंधु घाटी सभ्यता को अंग्रेजी में इंडस वैली सिविलाइजेशन कहते हैं। अब इसी इंडस वैली सिविलाइजेशन, चूंकि हर एक सभ्यताएं किसी न किसी नदी के किनारे आपको मिलेंगी, मतलब दुनिया की जितनी सभ्यताओं को आप देखेंगे, चाहे आप जो है मिस्र नदी को, मिस्र मतलब कि मिस्र की सभ्यता को देख लें तो वो एक प्रकार से नील नदी किनारे आपको मिलेगी। ऐसे ही आप देखेंगे चाइना में भी आप देखते हैं तो चाइना में भी नदी किनारे आपको मिलेगी चीन की सभ्यता। ऐसे ही बेबीलोनिया की सभ्यता, और ऐसे ही आप देखते हैं जो मेसोपोटामिया की सभ्यता है वो भी एक प्रकार से दो नदियों के बीच का इलाका है था, वहीं पर एक प्रकार से बसी। तो कई सारी संस्कृतियां, जितनी भी सभ्यताएं प्राचीन काल में विकसित हुई हैं वो सब नदियों के किनारे, चूँकि नदियों में क्या होता है, पीने के लिए पानी और खाने के लिए वहाँ की उपजाऊ ज़मीन से एक प्रकार से अनाज उत्पादन किया जा सकता था, इसीलिए वहीं पर सभ्यताएं विकसित हुई। और उन सभ्यताओं के विकसित होने के बाद में आप देखते हैं कि चित्रकारी भी हुई है। लेकिन ये सिंधु नदी घाटी जो सभ्यता है, सिंधु घाटी सभ्यता, इसके जो एरिया वाले जो क्षेत्र हैं उसमें हड़प्पा क्षेत्र, हड़प्पा एक संस्कृति थी, हड़प्पा एक नगर हुआ करता था, ऐसे मोहनजोदाड़ो नगर होता था, ऐसे लोथल, ऐसे कालीबंगा, तो ये सब नगर थे। अब लेकिन हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो इनमें ज़्यादा फेमस थे, इसीलिए इनको सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता या मोहनजोदाड़ो की सभ्यता भी कहा जाता है। ठीक है, ये सब एक नगर हुआ करते थे, ये बात आप ध्यान रखेंगे।
तो सिंधु घाटी सभ्यता की चित्रकला की अगर बात की जाए तो दो विशेषता है। पहली विशेषता यह है कि चित्र मूर्ति रूप में बनाए जाते थे, यानी जो भी चित्र बनते थे ये मूर्ति रूप में बनाए जाते थे, पहला चित्रकला की विशेषता। दूसरी विशेषता यह है कि रेखांकित मतलब रेखा चित्र हैं जिनमें से हर प्रकार की रेखाओं का प्रयोग इसमें किया गया है, यानी कि रेखाओं यानी कुल मिलाकर के चित्रात्मक शैली में आप देखते हैं ये लोग सारी चीज़ें क्या करते थे और रेखा चित्र का प्रयोग बहुत ज़्यादा आपको दिखेगा। पांचवा प्रश्न, मोहनजोदाड़ो की वास्तुकला यानी घर और बनाने की जो कला होती है, स्ट्रक्चर वगैरह बनाने की, वो किन्हीं चार विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। देखिए निम्न विशेषताओं के दर्शन होते हैं इसमें। सबसे पहली बात, परकोटा गोपर द्वार आप देखेंगे मोहनजोदाड़ो में ही बना हुआ दिखाई पड़ता है। इसके अलावा अट्टालिकाओं से युक्त दुर्ग बनते थे, कोटला भी आपको दिखाई पड़ेगा यहाँ पर। महाकुंड अथवा जलाशय भी आपको यहाँ पर निर्मित किया गया था, यानी कि ये सब बनाना जानते थे मोहनजोदाड़ो के लोग। इसके अलावा राजप्रसाद, राजप्रासाद और इसका महासोपान जो होता था ये भी बनता था यहाँ पर। कोट्टाकार जहाँ अनाज का भंडार रखा जाता था, तो यहाँ पर राज, राजप्रासाद, राजगृह और दरबार सब कुछ बनाना ये लोग जानते थे, यानी वास्तुकला भी उसमें भी निपुणता इसमें प्राप्त थी इन लोगों को। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन, छठा नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। छठवां प्रश्न है, हड़प्पा संस्कृति की नगर योजना का विवेचन कीजिए। हड़प्पा संस्कृति प्रमुख रूप से नगर सभ्यता की थी, यानी कि ये नगरीय सभ्यता थी, यानी कि ये शहर था, एक प्रकार से नगर था। और इसके केंद्र में मुख्यतः कौन कौन से, हड़प्पा में आप देखते हैं हड़प्पा शहर तो था ही, इसके अलावा लोथल भी था, कालीबंगा, ये सब हड़प्पा संस्कृति के ही एक प्रकार से छोटे छोटे शहर थे। इन नगरों के खंडहर यह सिद्ध करते हैं कि ये नगर एक निश्चित योजना के अनुसार बसाए गए थे। नगरों की जो सड़कें हैं वो काफ़ी चौड़ी आपको मिलेंगी, जैसे आप देखते हैं शहरों वगैरह की जो सड़कें होती चौड़ी होती, खास करके जब हाईवे वगैरह जो होता है इस तरीके की चौड़ी चौड़ी सड़कें बनती थी और थोड़ी थोड़ी दूरी पर छोटी छोटी गलियां बनी होती थीं जिनके किनारे किनारे घर जो होते थे बसे होते थे और एक सीधी रेखा में एक प्रकार से सारी चीज़ें जाती थी सड़कें। नगर की सड़कें जो होती थी नौ फीट से लेकर के चौंतीस फीट तक चौड़ी हुआ करती थी, जो एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। समकोण पर काटने का मतलब ये होता है कि ये सड़कें जा रही हैं, ठीक है, ये सड़क है, ठीक है, ये आपकी सड़क है। अब ये सड़क कहाँ पर इसको काट रही है, यहाँ पर काट रही, तो यहाँ पर आप देखेंगे ये नब्बे डिग्री का कोण यहाँ पर बन रहा है, यहाँ पर भी नब्बे बन रहा है, ठीक है, यहाँ पर भी नब्बे बन रहा है और यहाँ पर भी आपका नब्बे बन रहा है। इसी को कहते हैं समकोण पर काटना। समकोण का मतलब होता है नब्बे। अब देखेंगे चारों कोण कितना हो जाएगा, नब्बे, नब्बे एक सौ बीस और नब्बे एक सौ जो है आपका नौ त्रिक सत्ताईस, दो सौ सत्तर और नौ चौको छत्तीस, यानी तीन सौ साठ डिग्री पूरा एक गोलाई में होता है, ठीक है, पूरा। तो तीन सौ साठ डिग्री का कोण होता है अधिकतम। उनमें से नब्बे नब्बे पर एक प्रकार से सारी सड़कें काटा करती थी और उन्हीं सड़कों के बगल में नालियाँ होती थी जो कि ढकी होती थी, वो भी सीधी सीधी ही होती थी, ठीक है। और सभी गलियों के बगल बगल से जो घर के नालियाँ होती थी उन्हीं उन्हीं में आकर के मिल जाती थी और पानी एक प्रकार से चला जाता था बह करके। क्लियर।
उनके दोनों ओर नालियाँ बनी हुई होती थी। इन नालियों का गंदा पानी बड़े नालों में जाकर के मिलता था, ठीक है, और बड़े नालों का पानी समुद्र में चला जाता था। सड़कों पर चौराहे भी हुआ करते थे, चौराहे यानी जहाँ पर ये काटती थी रोड, यानी कि चार राह आकर आपस में मिल गए यहाँ पर, तो यहाँ पर चौराहे होते थे, यहाँ पर दुकानें उकानें होती थी, ठीक है, ये सब तो ये चौराहा हो गया आपका। सड़कों की सफाई का अच्छा प्रबंध इस यहाँ पर किया गया था। तो इस तरीके से ये बढ़िया व्यवस्था थी। जैसे आजकल के शहरों में आप देखते हैं सुबह सुबह ही सब झाड़ू पोछा लग जाता है, ऐसे ही था। सातवां क्वेश्चन है, मौर्यकालीन वास्तुकला को जानने के विभिन्न साधनों का वर्णन कीजिए। तो पहला साधन यह है कि पाटलिपुत्र का नगर और प्रसाद। पाटलिपुत्र का नगर और प्रसाद आप मौर्य काल की वास्तुकला में देख पा देख सकते हैं कि पाटलिपुत्र का एक प्रकार से जो नगर बना बना था, बसा था, कैसा था, उसके हिसाब से आप उस जो है मौर्य काल की वास्तुकला के बारे में जानकारी कर सकते हैं। इसके अलावा सारनाथ में जो पत्थर की एक बनी हुई बेस्टनी है, उस बेस्टनी को देख करके भी आप पता लगा सकते हैं। इसके अलावा बोध गया में जो बौद्ध मंदिर है तमाम सारे, उस बौद्ध मंदिरों का जो स्ट्रक्चर है, जो बना है, वो सब वास्तुकला का एक प्रकार से एक अपूर्व नमूना है, एक अच्छा नमूना है। इसके अलावा जो है बाराबार तथा नागार्जुनी पहाड़ियों के जो चैत्य हाल है, वो भी वास्तुकला के एक प्रकार से अच्छे साधन है जानने की वास्तुकला के, मौर्यकालीन वास्तुकला के। इसके अलावा तमाम स्तंभ आप देखेंगे, स्तंभों पर तमाम मूर्तियां बनी हैं, उन मूर्तियों को आप देखें, स्ट्रक्चर को देखें तो सब वास्तुकला के बारे में बताती हैं, और जो कि मौर्यकालीन वास्तुकला। इसके अलावा घोली की हाथी की जो मूर्ति है वो भी एक प्रकार से मौर्यकालीन वास्तुकला को जानने के ये एक प्रकार से साधन में शामिल है। आगे देखते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। आठवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका भैया, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। आठवां क्वेश्चन से मौर्यकालीन वास्तुकला की कितनी शैलियाँ हैं? तो पहली शैली की बात की जाए, पहला हिंदू स्थापत्य कला कला शैली जो है, यानी जो हिंदू मंदिर बनते थे तो उसमें हिंदू मंदिरों में हिंदू स्थापत्य कला शैली, ये शैली पहली। दूसरी शैली होती थी जैन स्थापत्य कला शैली, जो जिसमें जैन धर्म के मंदिर, जैन धर्म की मूर्तियाँ बनती थी। तीसरा बौद्ध स्थापत्य कला शैली, यानी जिसमें बौद्धकालीन की मूर्तियाँ और एक प्रकार से मंदिर बनाए जाते थे। और एक थी जो फारस की वास्तुकला शैली थी, फारस में जो मुस्लिम धर्म से संबंधित चीज़ें थी, वो एक प्रकार से जो फारसी लोग आए थे या फारस से आए थे, वो लोग एक प्रकार से जो जिस शैली में मंदिर वगैरह बनाते थे या अपने वास्तु घर वर बनाते थे अपना, तो वो एक प्रकार से क्या है, वो आपका यहाँ पर फारस की वास्तुकला शैली। तो चार प्रकार की शैलियाँ मौर्यकालीन वास्तुकला की शैलियाँ थी, चार शैली। कौन सी? हिंदू स्थापत्य महाशैली, जैन स्थापत्य कला शैली और बौद्ध स्थापत्य कला शैली और फारस की वास्तुकला शैली, ठीक है। इसके अलावा अशोक के स्तूप किन किन राज्यों में देखे गए थे? तो सबसे पहली बात स्तंभों की अगर बात की जाए तो सम्राट अशोक के स्तंभ आज भी निम्नलिखित स्थानों पर देखे जाते हैं। पहला है सांची में अशोक के स्तंभ आपको मिल जाएंगे, नेपाल राज्य में भी आपको मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा रामपुरवा गांव में भी मिलेगा और लौरिया और रादिया ग्रामों में आपको मिलेगा अशोक का स्तंभ।
इसके अलावा मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर का जो बखीरा ग्राम है वहाँ पर मिलेगा, सारनाथ वाराणसी में आपको मिलेगा, इलाहाबाद के दुर्ग में आपको अशोक के स्तंभ मिलेंगे, कौशाम्बी स्तंभ लेख मिलेगा, दिल्ली में मिलेगा, सकीसा जिला फर्रुखाबाद में मिलेगा, काशी में मतलब काशी में जिसे लाट लाट भैरव कहते हैं वहाँ पर भी आपको अशोक के स्तंभ मिल जाएंगे। इसके अलावा पटना की पुरानी बस्ती में मिल जाएगा, गया में मिल जाएगा, जयपुर में आपको मिलेगा। गया ये बिहार में पड़ता है, जयपुर राजस्थान में पड़ता है, ठीक है। तो इन सभी जगह, पटना आपका बिहार में, तो यहाँ सब आप देखते हैं बिहार, नेपाल, दिल्ली से लेकर के ये उत्तरी भारत में आप देखते हैं अशोक के स्तूप जो हैं और स्तंभ, ये अलग अलग जगहों पर आपको दिखाई पड़ेंगे, मिल जाएंगे, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन आ चुका है, दसवां नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है। फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। तो ये रिवीजन क्लास है, तो एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा फटाफट से। चलिए प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, दसवां नंबर प्रश्न है भैया, अशोककालीन स्तूपों की किन्हीं चार विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। देखिए पहली विशेषता थी अशोक अशोक के स्तूप या स्तूप या स्तंभों की। पहली की स्तूप का आकार जो था वो आकार जो था इसका बड़ा हुआ करता था और सरल होता था अशोक के काल में जो स्तूप का निर्माण हुआ। दूसरी बात, ईंटों या मिट्टी को ठोस शकल में बनाया जाता था, मतलब मिट्टी और ईंटों को पका करके उसके बाद में फिर ये बनाया जाता था। इसके बाद में व्यास जो था इसका वो सत्तर फुट तथा ऊंचाई जो थी वो लगभग पैंतीस फुट रहती थी। व्यास समझते हैं क्या होता है, ये होता है आपका वृत्त, ठीक है, इतना मोटा। अब ये एक प्रकार से होती है त्रिज्या, तो ये और त्रिज्या को दुगुना जब कर देंगे तो वही व्यास होता है, ठीक है। तो ये व्यास का मतलब क्या होगा, कितना मोटा है वो, ठीक है, पूरा का पूरा उसकी मोटाई जो होती है उसकी मोटाई, यानी पूरा ये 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 जो रेखा है, यानी इसको अगर यहाँ से ले जा करके यहाँ पे मिलाओगे तो आपकी वो रेखा व्यास कहलाती है, ठीक है। यानी यही पूरी रेखा, यानी एक परिधि से वृत्त के दूसरी परिधि को मिलाने वाली रेखा को जो ऐसी त्रिज्या जो कि वृत्त की केंद्र से होकर के जाती है, वृत्त का व्यास कहलाती है। तो व्यास ये रेखा होती है, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो एक प्रकार से ऊंचाई जो थी पैंतीस फुट थी, व्यास जो था सत्तर फुट का हुआ करता था। टीले को एक प्रकार से अंड कहते थे इसके टीले को, जो जिस पर स्तूप टिका होता था। ग्यारहवा क्वेश्चन है, मौर्यकालीन वास्तुकला का महत्व बताइए। मौर्यकालीन वास्तुकला का स्तंभ। अच्छा, मैं आपको स्तूप, अशोक के स्तूपों को थोड़ा सा दिखा दूं अगर आप कहें तो। चलिए एक मिनट के लिए मैं आपको दिखाने का प्रयास करता हूं, एक मिनट में, ठीक है। ठीक, चलिए मैं आपको दिखाने का प्रयास करता हूं अशोक के, क्या आप अशोक के स्तंभों की बात करें ना, चलिए अशोक के स्तूप या चले कुछ भी देख लेते हैं। अशोक के स्तूप, ठीक है, चलिए आपको मैं दिखाता हूँ अभी कैसे होते।
स्तूप लिखना था वो गलत लिख गया। चले अभी आ रहा होगा। देखिए, मौर्य सम्राट अशोक ने सांची का स्तूप विदिशा मध्य प्रदेश, भरहुत का स्तूप सतना में एमपी में पड़ता है और सारनाथ स्थित जो धर्मराज का स्तूप है इसका निर्माण करवाया था। ये सारनाथ आपका वाराणसी में पड़ता है, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा हम इमेज में देख लेते हैं, अभी आपका क्लियर हो जाएगा सारी चीज़ें। देखिए ये होते हैं कुछ स्तूप, ठीक है। एक मिनट के लिए मैं इसको हटा देता हूँ, एक मिनट के लिए देखेंगे सभी चीज़ें। ये देखिए स्तूप है अशोक के, ये आपका स्तूप आपको दिख रहा होगा, ये स्तूप है, ठीक है। ये अशोक का स्तूप है, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे इसको। थोड़ा सा और अगर ये बड़ा हो सके, देखिए ये बड़ा हो गया, ये स्तूप है। तो ये स्तूप हुआ करते हैं जो कि एक प्रकार से ऐसे बनते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे ये, ये आपका गहना बना हुआ है, ये इस पर देखो चित्रकारी मूर्ति बनी हुई है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। तो ये मूर्ति, यहाँ पर हाथी घोड़ा का चित्र तमाम बना होता था। तो ये सारी चीज़ें आप थोड़ा सा समझने का प्रयास करें। ये होते थे अशोक के स्तूप, जिसमें आपको यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर आपको सारी चीज़ दिखाई पड़ेगी। यहाँ पर चित्रकारी दीवारों पर ये स्तंभ होते थे, ये देखिए स्तंभ यहाँ से ऊपर ऊपर, और यहाँ पर कुछ खुदे होते थे लेख वगैरह। यहाँ पर आप देखें चक्र वगैरह, धर्म चक्र बनता था। ये देखें सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रही हैं, ठीक है। तो ये आपका होता है। इसके अलावा अगर थोड़ा सा और मैं देखूँ इसमें, देखिए यहाँ पर सारी चीज़ें आप देखने का प्रयास करें। ये, ये भी एक स्तूप है, ठीक है। और ये स्तूप बेसिकली जो है एक प्रकार से बुद्धिस्ट संबंधित है, मतलब कि बौद्ध धर्म से संबंधित ये सब स्तूप हैं। चूँकि अशोक जो था वो एक प्रकार से जब स्तूपों का निर्माण इसने करवाना शुरू किया तो एक प्रकार से ये बौद्धिस्ट हो चुका था और कलिंग युद्ध के बाद में बेसिकली ऐसा हुआ। तो ये स्तूप है, आप देख पा रहे होंगे। तो ऐसे होते हैं स्तूप, ठीक है। थोड़ा सा और अगर इसको जानने का प्रयास करेंगे तो ये स्तूप आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये सारे स्तूप ही हैं, ठीक है। तो फिर आ, आगे हम समझने का प्रयास करते हैं, इसको हटाते हैं भाई। हाँ, तो ये आपके हैं भैया अशोक के जो स्तूप थे वो मैंने आपको दिखा दिए। अगला क्वेश्चन आप देखने का प्रयास करेंगे, ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे, बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है। <coughs> चले ग्यारह नंबर प्रश्न है, मौर्यकालीन वास्तुकला का महत्व बताइए। देखिए वास्तुकला का ऐतिहासिक संभवतः जो शुरू होता है वो मौर्यकालीन मठ स्तूपों इन्हीं से शुरू होता है। जब मठ बनने शुरू हुए मौर्यकाल में स्तूप, भवन निर्माण, गुफा, इन सभी के द्वारा ही आरंभ हुआ। पाषाण काल का प्रश्रय पा करके यह अमर नहीं तो चिरस्थानीय अवश्य बन जाता है, चूँकि यहाँ तक आते आते मौर्य काल से पहले उतना ज़्यादा एक प्रकार से वास्तुकला आपको उतनी सटीक तरीके से नहीं दिखती, लेकिन इसमें आकर के एक ज़बरदस्त तरीके से सारी चीज़ें दिखाई पड़ती। बारह नंबर प्रश्न है, हिंदू वास्तुकला की किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो हिंदू वास्तुकला की कई विशेषताएं हैं जिनको आधार पर हिंदू स्थापत्य कला की शैली इमारतें बनाई जाती हैं, जिनमें अगर मैं आपको बताने का प्रयास करूं तो देखें, पहली विशेषता है हिंदू स्थापत्य कला की। पहली विशेषता बुनियादी गहरी, मतलब कि जो बुनियादी यानी कि जो नींव होती थी वो गहरी होती थी, उनकी रोकथाम के लिए चबूतरे का प्रयोग किया जाता था। इसके अलावा इन इमारतों की कुर्सी जो होती थी वो ऊंची होती थी। कुर्सी का मतलब होता है जब घर बनते हैं तो उसके नींव पड़ती है और नींव के ऊपर कुर्सी बांधी जाती है, जिसमें सरिया उरिया डाल करके घर वर बनता देखे होंगे आप। तो कुर्सी पहले सरिया उरिया नहीं होती थी तो कुर्सी बनाते थे, लेकिन ऊंची कुर्सी होती थी ताकि जल वगैरह या पानी बरसे, बाढ़ आए तो वहाँ तक ना पहुँच पाए, क्योंकि इसमें लकड़ी का प्रयोग भी किया जाता था, ठीक है, इसलिए ऊंची भी होती थी। कार्ले के चैत्यगृह का वर्णन कीजिए। तो कोंकण तथा सह्याद्री के पूर्वी तटांत को जोड़ने वाले प्राचीन मार्ग पर भो, भोर घाव नामक पहाड़ी में बहुत सी पर्वत गुफाएं हैं। इनमें कार्ले की गुफाएं अधिक प्रसिद्ध हैं। यहीं पर एक विशाल मध्य चैत्यगृह भी स्थित है। यह चैत्य मंदिर अपनी श्रेणी के समस्त चैत्यगृहों में सबसे सुंदर और सजीव है, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते अगला क्वेश्चन आ चुका है। अब की बार तो नहीं, लेकिन अब अगली बार, अब तो सिक्स सेमेस्टर आप पढ़ ही चुके हैं अब, लेकिन जो आपके जूनियर्स होंगे उनको मैं इधर इतना विधिवत पढ़ाऊंगा, सारी चीज़ें एकदम डिटेल में पढ़ाऊंगा, चित्रात्मक शैली में आपको समझाने का प्रयास करूंगा। अभी तो जल्दबाजी है, पेपर आपके कल लगे हुए, इसके लिए जल्दी जल्दी पढ़ाना, नहीं तो मैं सारी चीज़ को दिखा करके आपको पढ़ाता। चौदह नंबर प्रश्न है, भाजा की गुफाएं का उल्लेख कीजिए। देखिए, कार्ले गुफाओं से सात किलोमीटर की दूरी पर मारघाट में भाजा की गुफाएं स्थित हैं। यहाँ की बिहार तथा चैत्य गुफाएं सबसे पुरानी कही जाती हैं। यहाँ एक बिहार है, बिहार एक प्रकार से घूमने का स्थान होता था, ठीक है, और एक प्रकार से बिहार, चैत्यगृह, मठ, ये सब एक प्रकार से बौद्धकालीन स्थापत्य कला के नमूने हैं। तो बिहार एक चैत्य तथा चौदह ठोस स्तूप आपको दिखेंगे। बिहार में लगभग साढ़े चार मीटर लंब लंब एक मुख्य मंडप है, लंबा मुख्य मंडप है, मतलब कि साढ़े चार मीटर लंबा एक मुख्य मंडप है, जिसके पूर्वी और पश्चिमी किनारों पर लगभग साढ़े चार मतलब कि चार से एक बटा चार मीटर लंबा तथा साढ़े पाँच मीटर चौड़ा मार्ग बना हुआ है। पीछे की दीवार की तरफ से दो द्वार तथा छेद द्वार खिड़की हैं। इसके मध्य एक मंडप है जो कि 26 मीटर के आकार का है। इसमें चतुर्दिक भिक्षुओं के रहने के लिए निर्मित कई कोठरियां हैं, कमरे हैं। इन कोठरियों में शयन के लिए पत्थर की चौकियां भी बनी है ताकि उसी पर वो जो एक प्रकार से बौद्ध भिक्षु हैं वो लेट करके आराम कर सकें।
पंद्रह नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, कार्ले की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? तो बम्बई से पूना जाने वाले मार्ग पर 120 किलोमीटर की दूरी पर आ, मालाबनी स्टेशन पड़ता है, उसी से 10 किलोमीटर दक्षिण दिशा में जब आप जाएंगे तो वहीं पर कार्ले गुफाएं आपको मिलेंगी, जो कि पश्चिमी भारत की शैलकृत वास्तुकला के सुंदर उदाहरण के रूप में जाने जाते हैं। यहाँ पर एक विशाल चैत्यगृह भी है और तीन समान प्रकार के विहार हैं। इसी चैत्यगृह के सामने ही दो ऊंचे चतुर्मुख वाले स्तंभ हैं जिनकी ऊपर शेरों की मूर्तियाँ बनी हुई हैं। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो यह है कार्ले की गुफाएं। सोलह नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, कार्ले और भाजा की गुफाओं की विशेषताएं बताएं। और दोनों एक दूसरे के नौ दस किलोमीटर के आसपास दायरे में ही स्थित है। कला के दृष्टिकोण से अगर देखें तो कार्ले की जो चैत्य गुफाएं हैं वो बड़ी ही सुंदर हैं, बड़ी ही अनुपम हैं, बड़ी ही अच्छी हैं, जिसकी सजावट पश्चिमी भारतीय वास्तुकला शिल्प के सर्वोच्च विकास को सूचित करती हैं। यहाँ से निर्मित या यहाँ के निर्मित अलंकरण को देखने पर यह साफ तौर पर पता चलता है कि इसके कलाकार जो थे अपनी कला में पूर्ण रूप से निपुण थे और वो जानते थे, बहुत सारे मजे हुए एक प्रकार से कलाकार थे। कार्ले में हमें तीन विहार गुफाएं भी देखने को मिलती हैं। इसमें से एक जो है दो मंजिला है और बाकी तीन तीन मंजिलें हैं। चौथी गुफा सातवाहन सम्राट थे गौतमीपुत्र सात सातकर्णी, तो सातवाहन नरेश सातवाहन शासक थे गौतमीपुत्र सातकर्णी। उनके समकालीन जो थे उनका नाम था पारासिक देशवासी हरफन, उन्होंने बतौर दान की थी उनको। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। सत्रह नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। सत्रहवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न है, भरहुत स्तूप कहाँ स्थित है? तो भरहुत गांव जो है ये ऊंचाहारा स्टेशन से छः किलोमीटर मतलब कि छः मील उत्तर पूरब में तथा सतना स्टेशन से नौ मील दक्षिण में है। यह प्रयाग से दक्षिण पश्चिम की दिशा में 120 मील था। वहाँ से चेदी यानी जबलपुर की ओर जाने वाले प्राचीन यात्रा पथ के लगभग मध्य बिंदु पर एक प्रकार से भरहुत का स्तूप माना जाता है। अठारह नंबर प्रश्न, भरहुत स्तूप की महावेदिका किस प्रकार की है? तो भरहुत स्तूप की जो चतुर्दिक घेरने वाली वृत्ताकार या गोलाकार वेदिका है पूर्णतया पाषाण निर्मित थी, जिसमें संभवतः चार तोरण द्वार लगे थे। इस महावेदिका में लगभग अस्सी स्तंभ जो हैं थे, जिनके ऊपर उष्णीय जो है ऊँट शीश बैठाए गए थे। ठीक है, ये थे भरहुत के स्तूप। उन्नीसवां क्वेश्चन आप देखेंगे, सांची का स्तूप। सांची के स्तूप की अगर बात की जाए तो इन सभी का निर्माण अशोक ने करवाया। सांची का स्तूप कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में विदिशा जिला है, भिलसा जिसको बोलते हैं, उससे पाँच मील की दूरी पर स्थित सांची बौद्ध धर्म एवं कला के केंद्र के रूप में विश्वविख्यात है। यह स्थान मथुरा से प्रतिष्ठान जाने वाले प्राचीन व्यापारिक मार्ग पर स्थित पूर्वी मालवा का मध्यपूर्ण मतलब कि महत्वपूर्ण राजनीतिक केंद्र हुआ करता था सांची का स्तूप। बीसवां प्रश्न है, अमरावती स्तूप की खोज किसने करी थी? तो अमरावती महास्तूप की खोज करी थी सबसे पहले उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी में कर्नल कॉलिन मैकेंजी ने। ये बात आप ध्यान रखेंगे।
आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। अमरावती स्तूप के बारे में कुछ बताएं भाई। अमरावती स्तूप के प्रवेश द्वार का विवेचन कीजिए। तो प्रवेश द्वार की अगर बात करें तो महावेदिका की चारों दिशाओं में चार प्रवेश द्वार बने थे। इनका निर्माण पर्दा प्रथा के अनुसार किया गया था। ये प्रवेश द्वार 26 फीट चौड़े थे और इनके दोनों सिरों से बाहर की ओर लगभग 19 फीट लंबवत यानी लंबी अंक निकला था, निकला है और पुनः समकोण बनाते हुए अंदर की ओर लगभग साढ़े छः फीट का अंश फिर से एक प्रकार से बनता है। उसके सिरे पर समकोण पर 8 फीट बाहर अंश निकल करके पूर्ण, अ, जो है प्रवेश द्वार का निर्माण किया जाता था। तो ये था एक प्रकार से अमरावती स्तूप, ठीक है। 22 नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, सांची का स्तूप। सांची के स्तूप की अगर बात की जाए तो सांची के महास्तूपों की वास्तुगत विशेषताएं क्या हैं? तो वास्तुगत विशेषताओं की अगर बात करें तो अशोक युगीन शेष स्तूपों से सांची का स्तूप जो है वो सबसे अच्छा और सर्वोत्तम दशा में माना जाता है। अशोक ने आज से लगभग 2200 वर्ष पूर्व जिस स्थान पर स्तूप का निर्माण कराया था, यह स्तूप आज भी उसी स्थान पर है, ठीक है, खड़ा हुआ है। विदिशा से लगभग, अ, 6 मील दूर दक्षिण में सांची का स्तूप जो है स्थित है, ठीक है। सांची के स्तूप में कितने स्तूप हैं? तो सांची के स्तूप में एक स्तूप नहीं, बहुत सारे स्तूप हैं और कई धर्मों के हैं। सांची के स्तूप में बेसिकली 3 स्तूप हैं। स्तूप नंबर 1 जो है प्रधान स्तूप है। स्तूप नंबर 3 से लेकर के मतलब 3 से सारिपुत्र तथा जो है मौदगल्यायन के भस्म पात्र यानी लेख सहित उपलब्ध हुए हैं। स्तूप नंबर 2 की निजी विशेषता नहीं है कोई, इसमें अशोक के धर्म दूतों के अवशेष मिले हैं, भस्म पात्र का लेखन अंकित है इसमें, ठीक है। तो ये 3 स्तूप जो है सांची में मिले हैं। इसके अलावा अगला है अमरावती स्तूप में संगमरमर किसने लगवाया था? अमरावती के स्तूप में मूल रूप से ईंटों से चूंकि बनाया गया था, पहले ईंटों से बना था, लेकिन कुषाण काल में आते आते क्या हुआ कि इस स्तूप को संगमरमर की चित्र, अ, जो है खचित पट्टियों से आच्छादित कर दिया गया, यानी संगमरमर ऊपर चढ़वा दिया गया। इस स्तूप की रेलिंग भी संगमरमर से बनाई गई बाद में। अमरावती के स्तूप की रेलिंग स्तूप निर्माण की तकनीकी दृष्टि से अगर देखें तो उच्च कोटि की एक प्रकार से रेलिंग आपको वहाँ पर दिखाई पड़ेगी। अमरावती स्तूप को के निर्माण और व्यास का उल्लेख कीजिए। <coughs> देखें, अमरावती स्तूप के निर्माण और व्यास का उल्लेख की अगर बात की जाए तो अमरावती स्तूप, अगर मैं आप एक मिनट अगर थोड़ा सा समय दें तो मैं अमरावती के स्तूप की एक, एक, एक बार आपको चित्रात्मक शैली दिखा दूं कि अमरावती स्तूप है क्या वास्तव में, ठीक है। आइए जानने का प्रयास करते हैं। अमरावती स्तूप के बारे में आपको दिखा दे रहा हूँ, अमरावती स्तूप, ठीक है। थोड़ा थोड़ा ऐसे करके पढ़ेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। चले, अमरावती स्तूप, ठीक है, अमरावती स्तूप, बिल्कुल। चलें अब देख लेते हैं भाई क्या है अमरावती स्तूप में। अमरावती स्तूप यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, ये देखिए, ठीक है, अमरावती स्तूप के बारे में आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ठीक है। ये देखिए अमरावती स्तूप का कुछ बाहरी व्यू है, अंदर का व्यू है अमरावती स्तूप का, ठीक है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। ये देखिए, ये एक प्रकार से बाहर जो तोड़, ये द्वार है, ये पहला तो ये तोरण द्वार जिसको मैंने बताया था, ये तोरण द्वार आपका, जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये, ठीक है, ये आपका ये हो गया तोरण द्वार। इस पर देखेंगे ये सिंह बैठा है, ये सिंह बैठा है, दो ठू, ये चार सिंह आपस में, मतलब कि ये एक, एक सामने आमने सामने देख रहे हैं, ये सामने इधर देख रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही आप देखेंगे ये स्तंभ पाँच ठू लगे हुए हैं यहाँ पर, दो यहाँ पर, ठीक है, दो इधर। ऐसे ही हर चार तरफ चारों दिशाओं में स्तूप होते थे। और इस तरीके से यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सारी चीज़ों को। ये एक प्रकार से स्तूप है अमरावती का, ठीक है। कैसे, कौन सा स्तूप है भैया ये? ये आपका अमरावती का स्तूप है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। आगे देखते हैं, ये बाहरी व्यू है उसके पीछे का। इसके बाद में थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे तो ये अमरावती स्तूप का कुछ और इलाका, ठीक है, अंदर का कुछ जो स्तूप के बगल में ये स्तंभ आप देख पा रहे होंगे। इसके अलावा थोड़ा और आगे देखेंगे ये बाहरी व्यू और फिर उसके बाद में ये अंदर का व्यू, ठीक है। ये देखिए, ये स्तूप की लोकेशन, यहाँ पर सारी चीज़ें आपको दिखाई पड़ेंगी। ये एक प्रकार से सारी चीज़ें आपको दिखाई पड़ेंगी। तो ये है आपका स्तूप। ये है कौन सा स्तूप भैया? अमरावती का स्तूप, अमरावती, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, क्लियर। ये देखिए, ये सब चित्रकारी इस पर दीवालों पर ये सब नक्काशी हुई है, यहाँ पर सारी चीज़ें आपको दिखाई पड़ रही होंगी, ठीक है, ओके, क्लियर। तो आगे फिर बढ़ते और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं, चले, ओके। यहाँ पर आप देखेंगे स्तूप ये हो गया आपका। अब स्तूप के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं भाई, स्तूप है क्या ये। देखिए अमरावती के स्तूप की अगर बात की जाए तो अमरावती का जो स्तूप है भाई, अमरावती के स्तूप के निर्माण में और व्यास का उल्लेख किया गया है, मतलब कि मतलब कितना व्यास है इसका, इसका निर्माण कैसे हुआ, सारी चीज़ें। तो इसका व्यास एक सौ छियानवे फुट, परिधि लगभग 600 फुट तथा ऊंचाई लगभग 13 अथवा 14 फुट की है। इसमें लगे स्तंभों की ऊंचाई 9-9 फुट की है, जो स्तंभ वहाँ पर खंभे लगे थे 9-9 फुट के लंबे हैं, ठीक है, जो मैंने आपको दिखाया। और यह स्तंभ दो फुट, दो फुट दस इंच चौड़े होते थे, यानी कि इसकी चौड़ाई दो फुट दस इंच की है। स्तंभों के ऊपर गोल उष्णीय है और इसके अलावा इसमें कुल मिलाकर के 136 स्तंभ आपको दिखेंगे पूरे स्तूप में। इस स्तूप में चार प्रवेश द्वार हैं, जो चारों प्रवेश द्वार मैंने चारों तरफ दिखाए थे वो इन चारों प्रवेश द्वारों पर एक, एक तोरण, एक एक तोरण द्वार भी था, यानी कि तोरण द्वार। और इस स्तूप के अंदर की प्रदक्षिणा पथ पाँच फुट जो है ऊंचा था।
20 फुट की ऊंचाई पर स्तूप से निकलते हुए लगभग बत्तीस गुणे छः फुट के आर्यक मंच भी निर्मित किए गए थे, ठीक है। तो यह था एक प्रकार से अमरावती का स्तूप। आगे बढ़ते हैं, 26 नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखेंगे। 26 नंबर क्वेश्चन है भाई, प्रश्न है कि गुप्तकालीन मंदिरों की किन्हीं दो विशेषताओं का वर्णन कीजिए, बताइएगा। गुप्तकालीन मंदिरों की दो विशेषताएं बताएं। पहली विशेषता, मंदिर का निर्माण एक ऊंचे चबूतरे पर किया जाता था और उस चबूतरे के चतुर्दिक चढ़ने हेतु सीढ़ियाँ होती थी। गुप्त युग में प्रारंभ में मंदिरों की छत जो होती थी चपटी होती थी। 27 नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, गुप्तकालीन मंदिरों की श्रेणियाँ बताइए। देखिए, शिल्प शास्त्र के अनुसार मंदिरों की निम्न श्रेणियाँ हैं। नागर शैली, नागर मंदिर वास्तुकला शैली, दूसरी है द्रविड़ मंदिर वास्तुकला शैली और तीसरी होती है बेसर, बेसर मंदिर वास्तुकला शैली। तो नागर शैली बेसिकली ये उत्तर भारत के मंदिर जो होते हैं वो बनते हैं, ठीक है। दक्षिण भारत के जो मंदिर हैं वो द्रविड़ मंदिर होते हैं, द्रविड़ शैली के। और जो आपका बेसर शैली होता है, बेसर में दक्षिण और उत्तर की विशेषताओं को मिला करके बनाते हैं तो होती बेसर शैली, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। आगे देखने का प्रयास करते थोड़ा सा नागर शैली की मंदिर की विशेषताएं। नागर शैली की मंदिर की क्या विशेषताएं होती हैं? पहली विशेषता देखिए, नागर मंदिर जो होते हैं नागर शैली की, उसकी चार विशेषताएं। तो पहली विशेषता यह है कि नागर मंदिर जो होते हैं आमतौर पर वर्गाकार शकल के होते हैं, यानी कि वर्गाकार शकल होता है इनका। इसके अलावा वर्गाकार गर्भगृह की ऊपरी बनावट ऊंचे मीनार की शक्ल की होती है। इसके अलावा नागर मंदिर की रेखाएं तिरछी होती हैं, चोटी की तरफ झुके हुए एक प्रकार से प्रतीत होती है। जैसे कि अगर बनेगा तो कुछ इस तरीके से मंदिर बनेगा, इस शेप में, ठीक है, इस शेप में मंदिर बनेगा, ठीक है। शीर्ष पर जो है आमलक से सुशोभित रूप से बनाया जाता है ये। इस पर चाहे कोई कलसा रख देंगे, ठीक है, ऐसे कलसा रख देंगे, चाहे इस पर सांप वगैरह, चाहे त्रिशूल बना देंगे, इस तरीके से मंदिर बनते हैं। और इस शेप में भी मंदिर एक प्रकार से ऐसे बनते हैं, ऐसे, ये ऐसे भी बने हैं। लेकिन आप देखेंगे तो एक प्रकार से चौ इस तरीके से मंदिर या वहाँ पर कहाँ बोलते हैं, दक्षिण भारत में कुछ इस तरीके से मंदिर ऊपर द्रविड़ शैली में आपको दिखाई पड़ेंगे, ठीक है। आगे देखने का प्रयास करते हैं। उनतीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। उनतीस नंबर प्रश्न, द्रविड़ मंदिर वास्तुकला की किन्हीं चार विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो द्रविड़ मंदिर वास्तुकला शैली की विशेषताओं की अगर बात की जाए, द्रविड़ मंदिर की वास्तुकला शैली के हिसाब से देखेंगे तो इसका आधार भाग जो है वर्गाकार होता है। गर्भगृह के ऊपर का भाग जो है सीधा पिरामिड नुमा एक एकदम से बना दिया जाता है। अनेक मंजिले का मंदिर होता है, शीर्ष पर गुंबदाकार होता है जो छः या आठ महल का होता है, ठीक है। तो ये एक प्रकार से दक्षिण भारत के यानी कि द्रविड़ शैली के जो मंदिर होते हैं वो हैं, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, हिंदू मंदिर की विशेषताएं बताएं। तो इस शैली के मंदिरों में निम्नलिखित विशेषताएं दिखाई देती हैं। पहली विशेषता, इस शैली के मंदिर भिन्न ऊंचाई तथा नामों के चबूतरे खास कुर्सियों पर बनाए गए हैं। इस चबूतरे को पिंड मतलब पिष्ट कहा जाता है, इसका होना अनिवार्य है। गर्भगृह पिष्ट के मध्य में होता है, जिसके मंदिर के इष्ट की मूर्तियां जो होती हैं उसी में रखी जाती है। जैसे भगवान राम के मंदिर देखेंगे तो गर्भगृह में भगवान राम को रखा गया है, ठीक है। इसको चौकोड़ चौकोड़ प्रतिभा गृह भी कहते हैं गर्भगृह को। इकतीस नंबर क्वेश्चन से आर्य शैली के मंदिर की क्या विशेषताएं होती भैया?
आर्य शैली के मंदिर की अगर विशेषताओं की बात की जाए तो पहली विशेषता ये होती है कि आर्य शैली के जो मंदिर होते हैं, मंदिरों की कुर्सी जो होती बहुत ऊंची होती है, जिसके ऊपरी भाग जाने के लिए सीढ़ियाँ, ऊपरी भाग पर जाने के लिए सीढ़ियाँ लगी होती है। दूसरी बात, गर्भगृह में मूर्ति स्थापित करी जाती है इसमें। बत्तीस नंबर प्रश्न, राजपूत वास्तुकला की किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो राजपूत कला की वास्तुकला में जो एक प्रकार से घर या मकान या मंदिर वगैरह बनते थे, उनकी छतें चपटी होती थीं और पटावदार हैं, जो देखने में अच्छी तो लगती हैं परंतु वास्तुकला की दृष्टि से दोषपूर्ण मानी जाती हैं। भवनों के पतले, छोटे और चौकोर प्रस्तर स्तंभों का प्रयोग किया जाता था, जिस पर नक्काशी का काम बहुत ही सुंदर है और वहीं कहीं कहीं पर आप देखेंगे तो देवी देवताओं की मूर्तियां भी उन पर एक प्रकार से दीवारों पर बनाई गई हैं। जैसे राम मंदिर जो बना हुआ है, उस राम मंदिर पर आप जाएंगे, अंदर कभी गए जाइएगा, मौका मिले राम मंदिर आने का, तो वहाँ पर जब आप अंदर जाएंगे तो वहाँ पर आपको जो है दीवारों पर मूर्तियाँ या उस पर पत्थरों पर खुद खुदाई करके मूर्तियों का निर्माण किया गया अच्छी अच्छी। तो वहाँ पर देखेंगे तो बड़ा अच्छा एक प्रकार से एक नमूना है एक प्रकार से वास्तुकला का राम मंदिर, ठीक है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन आ चुका, उड़ीसा की प्रसिद्ध मंदिरों के नाम लिखिए। उड़ीसा में भुवनेश्वर में श्रीलिंगराज का मंदिर है। इसके अलावा उड़ीसा में जो पुरी स्थान पड़ता है वहाँ पर जगन्नाथ मंदिर है। कोणार्क का कंठ में श्री सूर्य सूर्य नारायण का मंदिर है। ये विशेष रूप से उल्लेखनीय है सब मंदिर जो कि उड़ीसा के हैं, ठीक है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन से उड़ीसा के मंदिरों के भाग बताइए। तो उड़ीसा के मंदिर के कई भाग हैं, जैसे मुख्य मंदिर, फिर जग जगमोहन मंदिर, नाट्य मंदिर और भोग मंदिर, ये मंदिरों के प्रकार होते हैं, ठीक है। पैंतीस नंबर क्वेश्चन से भुवनेश्वर के प्रसिद्ध मंदिरों का विवेचन कीजिए। उड़ीसा के का एक स्थान है भुवनेश्वर, तो भुवनेश्वर में जो मंदिर है उनके बारे में बताएं। देखिए, भुवनेश्वर के मंदिर जो होते हैं वो ब्राह्मण संप्रदाय की शिल्पकला के सुंदर नमूने कहे जाते हैं। यहाँ के मंदिरों के निम्नांकित अच्छी दशाएं एक प्रकार से देखने को मिलते हैं उड़ीसा में। पहली बात, मुक्तेश्वर मंदिर, वेदेश्वर मंदिर, सिद्धेश्वर मंदिर और परशुरामेश्वर मंदिर। इसके अलावा गौरी उत्तरेश्वर मंदिर, भास्करेश्वर मंदिर और राजा रानी का मंदिर, ये सब मंदिर एक प्रकार से भुवनेश्वर में है जो कि उड़ीसा में पड़ता है। इसके अलावा नायकेश्वर मंदिर, ब्राह्मेश्वर मंदिर और मेघेश्वर मंदिर, ये सब मंदिर के एक प्रकार से ये सब मंदिर का आपको कहाँ पर मिलेंगे, भुवनेश्वर के प्रसिद्ध मंदिर हैं, ठीक है। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन है आपका छत्तीस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। छत्तीस नंबर पर से लिंगराज मंदिर का विवेचन कीजिए। देखिए, लिंगराज मंदिर अन्य मंदिरों से बड़ा है और मुक्तेश्वर मंदिर की भांति ब्राह्मण कला पद्धति का सर्वोत्तम प्रमाण आपको लिंगराज मंदिर में दिखेगा। इसकी दीवारों पर तीन तोरण द्वार हैं, जिसमें एक का नाम है सिंह द्वार और यह मंदिर जो है पीठ देवल पद्धति का बना हुआ है। इसके चार प्रमुख भाग हैं। पहला भाग है विमान, दूसरा है जगमोहन, तीसरा है नट मंदिर और चौथा है योग मंडप। इस मंदिर की ऊंचाई लगभग तिरालीस दशमलव छः मीटर है। इसका निर्माण नौवीं शताब्दी में हुआ था लिंगराज मंदिर का, ठीक है। लिंगराज मंदिर को लेकर के आपसे परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते रहते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लिंगराज मंदिर से प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आएगा, आप कहिए तो लिंगराज मंदिर भी है, मैं आपको दिखा दूं। चलिए मैं एक मिनट में आपको लिंगराज मंदिर दिखाता हूं, ठीक है, कि लिंगराज मंदिर आखिरकार कैसा होता है। थोड़ा सा मैं आपको समय लूँगा।
ये देखें, ये आपका है लिंगराज मंदिर, ठीक है। ये आपका कौन सा भैया? ये आपका लिंगराज मंदिर आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर सारी चीज़ें आप देख पा रहे होंगे। ये लिंगराज मंदिर है। यहाँ पर प्रांगण भी बैठने के लिए, और यहाँ पर देखें कितने एक प्रकार से प्राचीन शैली का मंदिर है। आप यहाँ पर शिखर देखें, ये आपका एक प्रकार से गर्भगृह का शिखर जो ऊपर वाला पूरा, ये एक प्रकार से लिंगराज मंदिर है जो कि उड़ीसा में है, ठीक है। कहाँ पर है भैया? ये उड़ीसा में मंदिर है और ये लिंगराज मंदिर है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा और भी चीज़ों को अगर देखने का प्रयास करें हम थोड़ा सा, ये देखें, ये कुछ व्यू आपको लिंगराज मंदिर के दिख, दिखाई पड़ रहे होंगे। ये इस तरीके से है लिंगराज मंदिर। यहाँ पर आप देखेंगे ये प्रांगण है बैठने उठने के लिए। काशी विश्वनाथ का मंदिर अगर आप अंदर कभी बी एच यू में गए होंगे तो काशी विश्वनाथ का मंदिर जो है कुछ इसी तरीके से बना हुआ है, ठीक है। लेकिन इसमें दीवालों पर आप देखें किस तरीके से नक्काशी की गई है। ये अब जब आप वहाँ जा करके देखेंगे तो और विधिवत तरीके से आपको दिखेगा। ये है लिंगराज का मंदिर, ठीक है। आप यहाँ पर कुंड भी आप देख पा रहे होंगे, ये कुंड भी है उसके बगल में। इसके अलावा ये कुछ अंदर का व्यू आपको दिख, दिख रहे होंगे लिंगराज मंदिर का, ठीक है। ये, ये मुख्य शिखर जो है ये है। इसके ऊपर से और अगर देखें तो ये यहाँ पर देखेंगे ये फोटो, यहाँ पर देखेंगे ऊपर जो है, ऊपर में यहाँ पर आप देखा दिखाई पड़ रहा होगा आपको। ये देखिए शिखर पर झंडा लगा हुआ है और शिखर पर आप देखते हैं कलसा भी रखा हुआ है। मैंने आपको बताया था कि भाई कलसा वगैरह ये शिखर जो होते हैं इस पर यहाँ पर एक कलसा, ये कलसा बना हुआ है, ये कलसा, और इसके ऊपर भी दूसरा कलसा, फिर तीसरा, फिर छोटा और फिर उसके ऊपर आप देखते हैं ये पूरा झंडा लगा करके और ये झंडा फहरा रहा है, ठीक है। ये इस कुछ इस तरीके से होता है ये लिंगराज मंदिर। और एक चीज़ यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर जो है मूर्तियाँ यानी कि जानवरों के एक प्रकार से जो है ये देखेंगे सिंह वगैरह की फ़ोटो वगैरह यहाँ पर दिखाई। तो इस तरीके से आप यहाँ पर ने लिंगराज मंदिर को देखा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। क्लियर? चले, तो ये रहा आपका लिंगराज मंदिर। थोड़ा सा और जानने का प्रयास करते हैं आगे। तो लिंगराज मंदिर आपका क्लियर हो गया, उड़ीसा में पड़ता है ये, भुवनेश्वर में, ठीक है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। सैंतीस नंबर प्रश्न है, सैंतीस नंबर प्रश्न है भैया, बेताल मंदिर का विवेचन कीजिए। बेताल मंदिर शेष मंदिरों से बेताल मंदिर उल्लेखनीय है, ठीक है। यह जो है खाड्याकांड नामक पत्थर से बना हुआ है और इसे थदेवल कहा जाता है। इसके भाग हैं बेताल पाद, बेताल मस्तक। बेताल पाद पर आप देखेंगे गजरोहियों का चित्रांकन किया गया, यानी कि गज पर बैठे हुए लोग दिखाए गए हैं। बेताल पाद तथा बे, बेताल मस्तक के बीच में जाली का काम देखने के योग्य है, ठीक है। जो यहाँ पर जो एक प्रकार से जाली का काम किया गया है वो एक प्रकार से सराहनीय है। अगला क्वेश्चन है अड़तीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे। अड़तीस नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। अड़तीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका भैया, सभी लोग देखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आ चुका है।
प्रश्न है अड़तीस नंबर, खजुराहो के मंदिर कहाँ स्थित है? तो मध्य भारतीय कला के मतलब कि श्याम मंदिर विषय के मतलब कि सम भारतीय मतलब मध्य भारतीय कला के समंदिर विषय के दर्शन खजुराहो के मंदिरों में प्राप्त होते हैं। और इसके अलावा इसी कारण से जहाँ के मंदिरों को खजुराहो के मंदिर के नाम से पुकारते हैं। खजुराहो बुंदेलखंड के छतरपुर जनपद में झांसी कमिश्नरी तथा जनपद के लगभग 100 मील की दक्षिण पूरब की तरफ स्थित है, जो अब एक कस्बे के रूप में देखने को मिलता है। ठीक है, उनतालीस नंबर प्रश्न, खजुराहो के मंदिरों की विशेषताएं क्या हैं? पहली विशेषता है कि खजुराहो के जो मंदिर हैं उन मंदिरों के चतुर्दिक जो है कोई आकार नहीं है। दूसरी विशेषता यह है कि पंचायती शैली के खजुराहो के मंदिर की प्रमुख विशेषताएं पंचायती शैली के मंदिर मतलब जो है वही विशेषता प्रकट करते हैं इसकी। इसके अलावा चालीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, चालीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। खजुराहो के मंदिर का वर्गीकरण कीजिए। <coughs> खजुराहो के मंदिरों का वर्गीकरण कीजिए। देखिए, पूर्ववर्ती खजुराहो के मंदिर चौसठ योगिनी मंदिर, चौसठ योगिनी लाल गोवा महादेव का मंदिर, ब्रह्मा का मंदिर, मातंगेश्वर का मंदिर और बारह मंदिर, ये सब खजुराहो के मंदिर हैं। परवर्ती खजुराहो के मंदिरों में अगर देखेंगे मतलब उसके बाद में शेष मंदिरों की गणना परवर्ती खजुराहो के मंदिरों के रूप में करी जाती है। इकतालीस नंबर क्वेश्चन से पूर्व मध्यकाल की मूर्तिकला की किन्हीं दो विशेषताओं के बारे में लिखें। तो देखिए, पूर्व मध्यकाल में पाल वंश, चंदेल वंश और पल्लव शासक, ये एक प्रकार से विशेष रूप से उल्लेखनीय रहे। इन काल में या इन तीनों के काल में जो मूर्ति कला रही है वो भी एक प्रकार से अपने चरम पर रही है। इस काल में हिंदू और बौद्ध दोनों की मंदिरों का उल्लेख आपको मिलेगा। दोनों धर्मों की मूर्तियाँ, दोनों धर्मों के मंदिर यहाँ पर बनाए गए। इस काल की मूर्तियों की प्रमुख विशेषताएं जो रही हैं वो प्रभावशाली विशेषताएं रही हैं, मतलब कि ठीक ठाक विशेषता रही है। ठीक है, आगे देखें देखेंगे बयालीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, कंदरिया महादेव का मंदिर। कंदरिया महादेव का मंदिर एक प्रकार से बड़ा फेमस है और इसकी विस्तार योजना के बारे में आपको लिखना है। देखिए, कंदरिया महादेव मंदिर जो है खजुराहो शैली की सर्व सर्वोत्कृष्ट रचना कंदरिया महादेव का मंदिर है। संभवतः यह मंदिर जो है दसवीं शताब्दी में निर्मित हुआ होगा। बारह से मतलब बारह से एक सौ नौ फुट लंबा और साठ फुट चौड़ा ये मंदिर है। धरातल से इसकी ऊंचाई लगभग 116 फुट है। कतिपय पुरातत्ववेत्ताओं ने यानी कुछ पुरातत्ववेत्ताओं के अनुसार यह सौ फुट लंबा है, साठ फुट चौड़ा है और सौ फुट ऊंचा भी है। यह मंदिर लगभग तेरह फुट ऊंचे एक चबूतरे पर बना हुआ है। इस पर जाने के लिए सीढ़ियों की व्यवस्था करी गई है। तो यह है कंदरिया महादेव का मंदिर, जो कि खजुराहो के मंदिरों में सबसे प्रसिद्ध मंदिर में इसका नाम आता है। तिरालीस नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है, खजुराहो के मंदिरों के वास्तुपिंड के कितने भाग हैं? तो खजुराहो मंदिरों के जो वास्तुपिंड हैं उनके तीन भाग हैं। पहला होता है आधार भाग। आधार भाग जिस पर अनेक चक्राकार जो ढलाइयाँ बनी होती हैं वो बनी होती हैं। ब्राउन एक विद्वान है, उन्होंने कहा, इतिहासकार हैं, उन्होंने क्या कहा कि जिस प्रकार जड़ के आधार पर वृक्ष खड़ा रहता है उसी प्रकार सुदृढ़ और ठोस आधार पर भव्य मंदिर स्थित रहते हैं और वही आधार का काम करता है आधार भाग। दूसरा भाग होता है मंदिर का, होता है आधार भाग के ऊपर जो दीवार होती है वो।
यानी भीतरी कक्षों में जाने के लिए इन दीवारों में प्रवेश द्वार बनाए जाते हैं, इन्हीं दीवारों में दरवाज़ा लगता है, प्रवेश द्वार होता है। तीसरी, दीवारों के ऊपर जो छत होती है वो, तो खजुराहो के मंदिरों के तीन चीज़ें हैं, ठीक है। एक तो नींव और यानी आधार, एक उसकी दीवारें, उसमें दरवाजे लगे, और तीसरी होती हैं एक प्रकार से उस पर जो मंजिलें लगी, छत, जो क्रमशः ऊंची होती है, शिखर के रूप में हम उसको जानते हैं। चवालीस नंबर प्रश्न है, पल्लव राज के शासनकाल में मंदिर वास्तुकला की शैलियों के बारे में बताएं। यानी पल्लवों की अगर बात की तो पल्लव शासकों ने के समय में मंदिर की स्थिति क्या रही। देखिए पल्लव में आप देखेंगे महेंद्र शैली के पल्लव बनाए गए पल्लव शासक में, मामल्ल शैली के मंदिर आपको देखने को मिलते हैं, राजसिंह शैली और नंदी वर्मन शैली, ये चार शैलियाँ आपको पल्लव शासकों में या पल्लव के दौरान ये इन शैलियों का विकास आपको देखने को मिलता है, ठीक है। आगे देखते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। क्लियर। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखेंगे। पैंतालीस नंबर प्रश्न है, महेंद्र वास्तुकला शैली के मंडप बताइए। तो महेंद्र वास्तुकला शैली जो है उसके मंडप में क्या होता था? देखिए नंदी मतलब नंदवल्ली यानी गुंटूर जनपद के अनंत शयन का मंडप जो है इसका एक उदाहरण है। इसके अलावा भैरव कोंड यानी उत्तरी अर्काट जनपद का जो मंडप है वो आप देख सकते हैं, महेंद्र वास्तुकला शैली का है। इसके अलावा आप देखेंगे कि ये मंडप पहाड़ियों की को काट करके छांट करके बनाए गए, पहाड़ियों को काट छांट करके, अतः इसको गुहा मंदिर की श्रेणी में गिना जाता है, क्योंकि इनमें एक प्रकार से पहाड़ों को काट करके मंडप ऊपर बनाए गए हैं, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। छियालीस नंबर क्वेश्चन से महेंद्र शैली की विशेषताएं बताएं। तो महेंद्र शैली की विशेषताओं की बात की है तो इस शैली की वास्तुकला के नमूनों को ठोस चट्टानों को काट और छांट करके मंदिरों का निर्माण किया गया है और उन्हीं पत्थरों को काट छांट करके मूर्तियों का निर्माण भी किया गया है। इसकी विशेषताएं हैं कि ये मूर्ति मतलब कि वृत्ताकार लिंग के रूप में मतलब महेंद्र शैली की जो मूर्तियां हैं वो लिंग वृत्ताकार लिंग में हैं, विशेष प्रकार के द्वारपाल हैं, प्रभातोरण इस मंदिर में है, मंडप हैं, मंडप की काट छाट करके सफाई और सजावट की जाती है। तो इस तरीके से ये है मामल्ल शैली के मंदिर। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। सैंतालीस नंबर प्रश्न है भैया द्रौपदी रथ, प्रश्न द्रौपदी रथ का विवेचन कीजिए। तो यह रथ बड़ी सुंदर विधि से बनाया जाता है जो दर्शनीय है। इसकी बनावट में सजावट भी शामिल है। बारीक काम को बड़ी कुशलता के साथ बनाया गया है, जिसके जिनके जोड़ों में हमें किसी प्रकार का भद्दापन नहीं दिखाई देता। इसको देखने से पता चलता है कि इसका निर्माण कुशल कलाकारों के द्वारा हुआ है, जिनको अपनी छेनी पर पूर्ण रूप से अधिकार प्राप्त था और प्रत्येक आकृति के कटाव का वे अच्छा ज्ञान रखते थे। तो द्रौपदी रथ का निर्माण किया गया। द्रौपदी रथ मंदिर के कैटेगरी में आता है, ठीक है। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन से अर्जुन रथ का उल्लेख कीजिए। अर्जुन अर्जुन रथ, ये सब मंदिर हैं, एक प्रकार से रथ वाले मंदिर हैं, अर्जुन रथ मंदिर या द्रौपदी रथ मंदिर। अर्जुन रथ की बात की तो यह रथ पल्लव शासनकाल की मामल्ल वास्तुकल वास्तुकला शैली का एक सुंदर रथ के रूप में देखा जा सकता है, जिसकी सजावट की प्रत्येक इकाई की तराश सुंदर विधि से किया गया, तराशी गई है मतलब जो पत्थर है, और कुशल कारीगरों के द्वारा किया गया है, इसको बनाया गया है, जो कि देखने में अच्छा लगता है। और इसकी सजावट की प्रत्येक इकाई में हमें किसी न किसी प्रकार का दोष आपको नहीं दिखाई पड़ेगा, मतलब कि एकदम से बारीकी के साथ इन रथ मंदिरों को बनाया गया है।
उनचास नंबर क्वेश्चन से पल्लव काल के विभिन्न रथों का विवेचन कीजिए। तो पल्लव काल में द्रौपदी रथ, धर्म रथ, अर्जुन रथ, भीम रथ, सहदेव रथ और पिंडरी रथ, गणेश रथ और जो है वलयान रथ, ये सब एक प्रकार से पल्लव काल के रथ मंदिरों में शामिल है, रथ है। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखें, परीक्षा में प्रश्न पूछेगा तो आप आसानी से लिख देंगे। अगला क्वेश्चन पचास नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखेंगे। पचास नंबर प्रश्न है, पल्लव रथ मंदिरों की किन्हीं चार विशेषताओं का विवेचन कीजिए। तो पहली विशेषता ये कि शेष सात रथ एक प्रकार के हैं, इन्हें सप्त पैगोडा भी कहा जाता है। तो सप्त पैगोडा के मंदिर जो हैं वो बेसिकली जो सात रथ मंदिर हैं, सात रथ मंदिर वो एक प्रकार के, उनको सप्त पैगोडा कहते हैं। दूसरी बात, अधिकांश रथ पांडव के नाम से ही जुड़े हुए हैं, इसीलिए इन्हें पांडव रथ भी कहते हैं, जो कि पांडवों के नाम पर पड़ा हुआ है। अर्जुन रथ, भीम रथ, सहदेव रथ, ठीक है, द्रौपदी रथ। तीसरी बात, इनकी अधिकतम जो लंबाई है वो चालीस फीट होती है, चौड़ाई पचपन फीट है और ऊंचाई लगभग चालीस फीट है। इसके अलावा रचना की दृष्टि से ये चैत्य और विहार प्रकार के मंदिर के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है, यानी ये चैत्य और विहार के रूप में आप इन मंदिरों को देखेंगे। इक्यावन नंबर प्रश्न है, अजंता भित्ति चित्रियों की किन्हीं दो विशेषताओं को लिखें। अजंता में जो चित्रकारी हुई है उसके बारे में बताएं कुछ। देखिए, अजंता के जो भित्ति चित्र है वो भावपूर्ण है, भाव को भी दिखाते हैं। इसके अलावा दूसरी बात, अजंता भित्ति चित्रों का रेखा चित्रण भी किया गया है, यानी कि रेखा चित्रात्मक शैली में वो चीज़ें हैं। बावन नंबर क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म की उन्नति के कोई दो कारण बताएं। पहला कारण ये रहा कि कला ही भाषा का स्थान ले लेता ही बौद्ध काल में, और इसी के माध्यम से बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार होता है, ठीक है, कला के माध्यम से। जब भारतीय भिक्षु कश्यप भृंग चीन के सम्राट मिंडगटी की प्रार्थना पर चीन गए तो उनके साथ बौद्ध चित्रकला के बड़े ही सुंदर चित्रों का संग्रह भी एक चित्र एल्बम के रूप में वो साथ ले गए थे, मतलब कि साथ में गया था। इतिहास इस बात का साक्षी है। तो कुल मिलाकर के ये एक प्रकार से जो कला रही है वास्तव में ये बौद्ध काल को प्रचार प्रसार में ज़्यादा इम्पोर्टेंट रही। बौद्ध धर्म इसीलिए आगे बढ़ा चूँकि कला उस समय अपने चरम सीमा पर थी। आगे देखेंगे तिरपन नंबर क्वेश्चन से अजंता की चित्रकारी की सुरक्षा के लिए किए गए उपायों का उल्लेख कीजिए। तो देखिए, पहला उपाय ये है कि धुएं के कारण भी यहाँ की चित्रकारी के नमूनों की क्षति हुई है। हिंदू साधु यात्रा करते समय यहाँ विश्राम करने करते थे और अपना भोजन भी इन गुफाओं में बनाया करते थे। धुएं ने यहाँ के चित्रों की सुंदरता को जो है मिटा करके रख दिया है, क्योंकि जब खाना बनाते थे तो वहाँ से धुआं निकलता था, तो इसलिए मंदिर मतलब कि जो अजंता की चित्रकारी है वो बहुत ज़्यादा खराब हो चुकी है। ऐसी दशा, दूसरी बात, ऐसी दशा को देख करके इनकी सुरक्षा पर ध्यान दिया गया और अजंता के अच्छे चित्रों के सामने जाली लगवा दी गई है ताकि दर्शक इनको खराब ना कर पाएँ। यहाँ सफाई भी करवाई जाती है। अजंता की चित्रकारी के बारे में थोड़ा सा मैं आपको अभी दिखाने का प्रयास करूंगा, चित्रकारी मैं इसको दिखाऊंगा थोड़ा सा, इसके बारे में अगर आप जान लेंगे तो चित्र देखेंगे तो और क्लियर हो जाएगा। चौवन नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, अजंता भित्ति चित्रों के विषयों को कितने भागों में बांटा जा सकता है। तो अजंता भित्ति चित्रों को कई भागों में आप बांट सकते हैं। पहला भाग ये है प्रथम श्रेणी के जो भित्ति चित्र है, जिनमें एक प्रकार से चित्र इस प्रकार के इसमें आप देखेंगे भित्ति चित्रों में खास करके पशु पक्षी, पुष्प लताएँ।
अलौकिक पशु पक्षी, राक्षस, किन्नर, नाग, गरुड़, यक्ष, गंधर्व, अप्सराएं, ये सब आपको प्रथम श्रेणी के चित्रों में आपको देखेंगे। द्वितीय श्रेणी की भित्तियों में चित्रों के लोकपाल, बुद्ध, बोधिसत्व और राजा रानियों की चित्र आपको देखने को मिलेंगे। तृतीय श्रेणी जो होती है भित्ति की, उसमें आपको चित्रों में जातक ग्रंथों की जो वर्णित भगवान बुद्ध जी की कथाएं हैं, उन कथाओं या उनके जीवन संबंधी जो कथाएं हैं वो उनके चित्र आपको दिखेंगे। तो अजंता के चित्रों में आपको ये चीज़ें दिखेंगी। अजंता की गुफाएं कभी जाइएगा देखने, इंपॉर्टेंट है। अगर आप एशियन ancient history पढ़े हैं तो आपको देखना जाना चाहिए। अजंता के भित्ति चित्र किन गुफाओं में मिलते हैं? तो अजंता के भित्ति चित्र जो होते हैं हमको कई गुफाओं में देखने को मिलते हैं। पहली गुफा, दूसरी गुफा, नौवीं गुफा, दसवीं गुफा, सत्रहवीं गुफा और अपने भित्ति चित्रों के कारण से बड़ी महत्वपूर्ण दृष्टि से देखी जाती है। अजंता की सोलहवीं गुफा, अजंता की अगर बात की जाए, अजंता के बारे में थोड़ा सा मैं अजंता की गुफाओं के बारे में अगर मैं आपको बताने का प्रयास करूं, चलिए हम देख लेते हैं अजंता की गुफाओं के बारे में। एक मिनट में सर्च कर ले रहा हूँ भाई अजंता की गुफाओं को और आपको दिखा दे रहा हूँ कि भाई उसका जो पॉइंट ऑफ व्यू है कैसा आपको दिखेगा, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। चले, अजंता की गुफाएं, अजंता की अजंता की गुफाएं, अजंता की गुफाओं की अगर आप बात करें तो यहाँ पर आप देखें महाराष्ट्र में है, ये हिस्टोरिकल प्लेस है, ठीक है। यहाँ पर आप देख रहे हैं अजंता की गुफाओं की चित्रकारी जो है ये यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे अजंता की गुफा की चित्रकारी किस तरीके से है, ठीक है। यहाँ पर चीज़ों को थोड़ा सा देखने का प्रयास करें आप सभी लोग, ठीक है। ये देखिए ये चित्रकारी है कुछ, यहाँ पर आप देखेंगे चित्रकारी, यहाँ पर आप देखेंगे अजंता की गुफा में ये चित्र बने हुए हैं। यहाँ पर देखेंगे ये भगवान के चित्र हैं, ये दीवालों पर अंकित हैं, ठीक है। ये महात्मा बुद्ध का चित्र है, यहाँ पर आप देखेंगे इन पे इनके बालों पर जो एक प्रकार से रखा गया है, तो ये एक प्रकार से रोम मतलब कि दूसरे शैली से है, ठीक है, भारतीय शैली नहीं है। लेकिन आप देखेंगे कि कितना ज़बरदस्त पत्थरों को काट करके बनाया गया है और देखेंगे कितना ज़्यादा ख़राब हो चुकी है लगभग चित्रकारी। इसमें आप देखेंगे तो लगभग बहुत सारी चीज़ें ख़राब आपको दिखाई पड़ेंगी यहाँ पर, ठीक है। फिर भी और भी अभी भी इसको एक प्रकार से अब तो सुरक्षित कर दिया गया है, जाली लगवा दी गई है। आगे और थोड़ा सा चित्रों को देखने का प्रयास करेंगे, ठीक है। चलें दूसरे चित्रों को अगर मैं आपको बताऊं तो दूसरा चित्र आप यहाँ पर देखेंगे अजंता के, ठीक है। ये यहाँ पर देखेंगे चित्र, ये चित्र अजंता के देखिए दीवालों पर कितने चित्र आपको दिखाई पड़ेंगे। यहाँ पर आप देखें ये नीचे यहाँ पर लाइटें लगा दी गई हैं ताकि जो है आप जो है जब जाएँ वहाँ पर देखने, क्योंकि बहुत सारे लोग पर्यटन के लोग जाते हैं देखने के लिए। तो यहाँ पर वैसे तो जाली लगवा दी गई है। अब यहाँ पर देखेंगे ये बैठी हुई मुद्रा में एक प्रकार से पत्थरों काट करके बनाई गई मूर्ति है अजंता की गुफा में। और ये मूर्ति आप देखेंगे ऐसे पूरी दीवारों पर मूर्तियाँ यहाँ से यहाँ तक लेकर पूरा मूर्ति छपी हुई है, ठीक है। देखिए ऊपर से लेकर के नीचे, ऊपर यहाँ पर भी आप देखें एक तरफ से यहाँ पर भी खूब ऊपर अगर आप देखें छतों छतों से जब छतों से सटी जो दीवारें हैं वहाँ पर भी आपको मूर्तियाँ दिखेंगी, ठीक है। इसके अलावा अगर आप थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे तो कई सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेंगी, ठीक है। यहाँ पर लाइटें लगा दी गई, ये स्तंभ है बड़े बड़े, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें आगे देखेंगे, अगला चित्र आपका आ रहा है ये, ये आप देखिए मूर्तियों के चित्र आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर, मेरे हिसाब से आपको दिख रहा होगा। ये देखिए चित्र है, ठीक है, ये स्तंभ, ये इसके बाद में आप यहाँ पर ये देख पा रहे होंगे, क्लियर। ये भी बड़ा ज़बरदस्त आपका देखें ये चित्रकारी हुई है। हालांकि ये, ये जो धुआं लगा था ये मैंने अभी बताया था नहीं था, तो ये थोड़ा सा काला ज़रूर पड़ गया है, लेकिन आप देखेंगे तो यहाँ पर ये चीज़ें आप नक्काशी थोड़ा सा देखें, ये एक देखें प्लास्टर वगैरह जो था इस पर पत्थर वगैरह का, ये सब थोड़ा थोड़ा निकलने लगा है, लेकिन फिर भी आप देखेंगे घूमने लायक है। अगर आप इतिहास पढ़ते हैं तो आप जाएँ घूमने, ठीक है। ये देखें मूर्तियाँ, ये, ये देखें स्तंभ लगे हुए हैं इनके ऊपर मूर्तियों के एक प्रकार से, स्तंभों के नीचे आप देखें स्तंभ एकदम से प्लेन है। यहाँ पर ये थी महात्मा बुद्ध की एक प्रकार से बैठी हुई मुद्रा में मूर्ति आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ठीक है। यहाँ पर गुंबद है ये पूरा, और गुंबद के ऊपर भी आप देखेंगे किस तरीके से ये चीज़ें बनी हुई हैं, और एकदम से जब आप वहाँ पर जाएंगे तो बड़ा ज़बरदस्त लगेगा आपको। और यहाँ पर भी आप ये देखें गुंबदों के ऊपर भी आपको कुछ ना कुछ स्ट्रक्चर बना हुआ, उस पर कुछ ना कुछ खुदाई करके कुछ चीज़ें आपको यहाँ पर मेंशन करी हुई दिखाई पड़ती हैं, ठीक है। तो ये हैं अजंता की गुफाएँ जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर बहुत सारे चित्र आपको देखने को मिलेंगे। अजंता की गुफा नंबर वन, मतलब गुफा कई सारी गुफाएं हैं, तो उन गुफाओं में आप नाना प्रकार के चित्र को देख पाएंगे। ये आप देखें चित्र, ठीक है। इसके अलावा ये चित्र आप देखें, ये चित्र देखें, ये बाहरी दृश्य है, ये अजंता की गुफाएं ये हैं। ये गुफा नंबर एक, दो, तीन, चार ऐसे आप देखे चले जाएंगे। तो ये एक प्रकार से पूरा का पूरा इन्हीं पत्थरों को काट करके पूरा बनाया गया है स्ट्रक्चर। ये गुफा आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर तमाम सारे लोग, पर्यटन के लोग जाते हैं घूमने टहलने के लिए। कभी मौका मिले तो ज़रूर जाइएगा अजंता की गुफाओं को टहलने, ठीक है, बड़ा ज़बरदस्त है, क्लियर। इसके अलावा और भी आपको देखेंगे तो ये देखें हरा भरा पूरा का पूरा सौंदर्य, मतलब आपको मनमोहक है कुल मिला करके। और जाएंगे तो कुछ ना कुछ आप इतिहास की चीज़ें ही सीखेंगे, बहुत सारी चीज़ों को आपको जानने को मिलेंगी, ठीक है। तो ये अजंता की गुफाएँ थी जो मैंने आपको दिखाई। ये देखें कुछ चित्रकारी आपको यहाँ पर की गई है, ठीक है। ये भी एक प्रकार से चित्रकारी, ये चित्रकारी आप देखें यहाँ पर, ये देखें ये भी चित्रकारी यहाँ पर की गई है, ठीक है, ये ओके। तो ये अजंता की चित्रकारी कुछ थी जो मैंने आपको दिखाई। अब थोड़ा सा और आगे चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं, ठीक है। आइए पढ़ते हैं भाई। तो अजंता की सोलहवीं जो गुफा है उसके बारे में बताएं। अजंता की जो सोलहवीं गुफा उसमें क्या है भाई? अजंता की सोलहवीं गुफा की अगर बात की जाए, अजंता की सोलहवीं गुफा में आप देखेंगे तो इस गुफा का सबसे सुंदर चित्र जो है वो मरणासन्न राजकुमार का है। इस चित्र की सभी जो है विद्वानों ने बड़े सुंदर शब्दों में प्रशंसा करी है। इसकी बनावट दर्शनीय है। इसके अतिरिक्त बुद्ध उपदेश देते हुए मुद्रा का एक सुंदर भित्ति चित्र आपको यहाँ पर दिखेगा। इसके अलावा इस चित्र का अधिक भाग समय के परिवर्तन के कारण से नष्ट हो गया है और यहाँ तक बुद्ध जी का जो मुख है, मुख मुद्रा भी टूट फूट गई है, क्योंकि बड़ा लंबे समय से एक प्रकार से वो सुरक्षित था और इसीलिए बड़ा लंबा समय होगा, इसीलिए ये चीज़ें चली जाती हैं, टूट जाती हैं। पचपन और सत्तावन नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न आप सत्तावन नंबर क्वेश्चन है, एलोरा का कैलाश मंदिर किस राष्ट्रकूट शासक के द्वारा बनवाया गया था? तो एलोरा का कैलाश मंदिर जो है राष्ट्रकूट शासक थे कृष्ण प्रथम, उन्होंने बनवाया था। कैलाश मन, कैलाशनाथ मंदिर की निर्माण योजना का वर्णन कीजिए। तो कैलाशनाथ मंदिर जो है इसके निर्माण के लिए पर्वत की चोटी पर्वत की चोटी के एक छोर को तीन बड़े बड़े समकोण खातों में पहाड़ के नीचे तक सीधी खड़ी गहराई में काटा गया है और लगभग 300 फुट लंबा और 175 फुट चौड़ा आयताकार क्षेत्र बन गया है। इसमें आंगन है और बीच में लगभग 200 फुट लंबी और 100 फुट चौड़ी और 100 फुट एक चट्टान की सीधी खड़ी एक प्रकार से आपको यहाँ पर कैलाशनाथ मंदिर दिखेगा। ठीक है, कैलाशनाथ मंदिर भी बड़ा फेमस मंदिर है। क्लियर। <coughs> उनसठ नंबर क्वेश्चन आ चुका है, कैलाशनाथ मंदिर के अंग बताएं। देखिए कैलाशनाथ मंदिर में चार प्रमुख अंग है। पहला है मंदिर का मुख्य भाग, दूसरा है मंदिर का प्रवेश द्वार और तीसरा है नंदी मंडप और चौथा है आंगन। ये चार चीज़ें कैलाशनाथ मंदिर की फेमस हैं। ठीक है, थोड़ा सा कैलाशनाथ मंदिर भी दिखा देता हूँ और एलोरा की जो गुफाएं हैं उसको भी मैं आपको थोड़ा सा दिखा, अजंता की तो अब मैंने आपको दिखा दी, तो कैलाशनाथ मंदिर भी एक मिनट में आपको दिखा दे रहा हूँ, चूँकि ये सब चीज़ें आप देख लेंगे तो आप अच्छे तरीके से और चीज़ों को जान पाएंगे। ठीक है, देखिए अजंता की गुफाएँ यहाँ पर हो गई। अब थोड़ा सा मैं आपको दिखा दूँ एलोरा की गुफाएँ, एलोरा की गुफाएँ साथ साथ दिखा दे रहा हूँ। चलें एलोरा की गुफाएँ दिखा दूँ। चलें एलोरा की गुफाओं की अगर बात करें तो आइए देखने का प्रयास करते हैं। एलोरा की गुफाएं जो हैं वो क्या हैं। देखें एलोरा की गुफाओं की अगर बात की जाए तो देखें एलोरा की गुफाएं भारत के महाराष्ट्र के औरंगाबाद ज़िले में हैं। अब इसका नाम बदल करके क्या कर दिया गया, छत्रपति जो है संभाजी नगर जिला में एक प्रकार से एक यूनेस्को विश्व धरोहर के रूप में इसको शामिल कर दिया गया है। या दुनिया में चट्टानों को काट करके बनाए गए सबसे बड़े हिंदू मंदिर गुफा परिसरों में से एक है, जिसमें लगभग 600 से मतलब जिसमें 600 से 1000 ईस्वी तक की जो अवधि की जो कलाकृतियाँ हैं, जिसमें बौद्ध, जैन और गुफाएं और हिंदू की गुफाएं शामिल हैं। ठीक है, ये बात आप ध्यान रखें। कुछ चीज़ें और भी प्रश्नों के हिसाब से अगर देखना चाहिए इसमें तो देख लीजिए विकिपीडिया पर। एलोरा की गुफाओं के संस्थापक कौन है, तो इसे राष्ट्रकूट वंश के शासकों के द्वारा बनवाया गया था और अपनी स्मारक गुफाओं के लिए प्रसिद्ध एलोरा यूनेस्को के द्वारा विश्व धरोहर भी घोषित किया गया है। ठीक है, एलोरा की गुफा में किसका मंदिर है, तो जैन, बौद्ध, हिंदू सभी का मंदिर है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। बहरहाल हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा आपको दिखाने वाले थे इमेज। ठीक है, इमेज में थोड़ा सा अगर इसकी गुफाओं के बारे में अगर मैं आपको दिखाऊं, एलोरा की गुफाएं कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। ठीक है, अजंता की गुफाएं, कैलाश मंदिर एलोरा, चले कैलाशनाथ मंदिर ही देख लेते हैं। एलोरा की गुफाओं में है कैलाश मंदिर, इसी मंदिर को देख लेते हैं। ठीक है, एलोरा गुफा में जो कैलाश मंदिर है उसको देख लेते हैं। ठीक है, देखिए ये आपका आने दो एच डी में, चले ये आपका कैलाश मंदिर है। ये कैलाश मंदिर कहाँ पर है? एलोरा की गुफाओं में ही कैलाश का मंदिर स्थित है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। इसके अलावा अगर बात की जाए, यहाँ पर आप देखें, ये भी चित्र आप देख लें थोड़ा सा, ये आपका कैलाशनाथ मंदिर है, ठीक है, एलोरा की गुफाओं में ही स्थित है। ये आपको दिखाई पड़ रहा होगा सारी चीज़ें। थोड़ा सा और अगर दूसरे चित्र की ओर चले हम और भी जानकारी देखें, ये आपको दिखाई पड़ रहा होगा, ठीक है, क्लियर आपको दिख रहा होगा। तो बिल्कुल ये भी आपका एक प्रकार से एलोरा की गुफाओं में ही ये सारी चीज़ें आपको दिखेंगी। ये, ये, ये भी आप देखिए अंदर की, अंदर का व्यू जो है, यहाँ पर आप देखेंगे ऐसी नक्काशी हुई है और लोग जाते हैं घूमने टहलने। ये तो कैलाशनाथ मंदिर जो है एक प्रकार से एलोरा की गुफाओं में है। कुछ इस तरीके से चित्रकारी एलोरा के मंदिरों में करी गई है। एलोरा के मंदिरों में बौद्ध धर्म से संबंधित भी मूर्तियाँ हैं, जैन धर्म से संबंधित भी हैं और हिंदू धर्म से संबंधित भी मूर्तियाँ आपको मिलेंगी, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, ठीक है, यहाँ पर आपको दिखाई पड़ा होगा मूर्तियाँ, यहाँ पर आपको सारी चीज़ें, यहाँ पर दीपक भी रखे दियाली टाइप के, ठीक है, ये क्लियर, ये सारी चीज़ें आप देखते हैं। बहुत सारे लोग वहाँ पर टहलने जाते हैं और ये नक्काशी आप बड़ा ज़बरदस्त है और ऊपर मतलब पहाड़ों को काट करके विस्तार से इसको बनाया गया है। यहाँ पर सारी चीज़ें आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। ये मूर्तियों का स्ट्रक्चर पत्थरों को काट करके बना के, किसी मूर्ति का हाथ टूट गया है, किसी का मुंह टूट गया है, इस तरीके से आप देखेंगे बहुत सारी मूर्तियाँ आपको दिखाई पड़ेंगी। आ, कभी आप अगर बी एच यू गए हो तो बी एच यू में जो आ, भारत कला भवन है वहाँ पर जाइएगा तो ऐसी तमाम मूर्तियाँ आपको वहाँ पर आ, रखी हुई दिखी हैं, रखी हुई मतलब कि आपको मिल जाएंगी, लेकिन उसको छूने का एक प्रकार से अधिकार नहीं दिया गया है, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे, क्लियर। ये एक प्रकार से कुछ बाहर से पॉइंट ऑफ व्यू देखें ये, ठीक है, ये तो ये सब एक प्रकार से कुछ चीज़ें हैं जो मैंने आपको दिखाई। अब आगे देखने का प्रयास करते हैं तो ये एलोरा और उसकी गुफाओं के बारे में हो गया चीज़ें। अब थोड़ा सा और चीज़ों के बारे में मैं आपको बताने का प्रयास करता हूँ जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है, तो प्रश्नों के बारे में जानने का प्रयास करते हैं, ठीक है। चले। चले तो ये कैलाश मंदिर जो है इसमें चार प्रमुख अंग हैं जो मैंने आपको बताए। एलोरा की गुफाओं के बारे में या एलोरा के जो मंदिर हैं उसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। देखिए एलोरा के मंदिरों की अगर बात की जाए तो एलोरा के मंदिर की विशेषताएं बताएं। एलोरा की गुफा संख्या 16 जो है रंग महल और कैलाश मंदिर है इसमें। यह जो है एक प्रकार से बहुत ही लयण वास्तु में एक प्रकार से हार के मध्य मणि के समान दिखाई पड़ता है। यह लयण वास्तु का अंतिम रूप है। कैलाश मंदिर में गुफा भावना का परित्याग करके निर्मित मंदिरों का अनुकरण किया गया है। शिखर में अधिष्ठान का भाग पहाड़ी के ऊपर से नीचे तक काट करके बनाया गया है। एलोरा का कैलाश मंदिर जो है उत्कीर्ण वास्तु का विश्व का सबसे अनूठा है और विश्व धरोहरों में से इसको शामिल किया गया है, एलोरा और अजंता की गुफाओं सभी को। इकसठ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, राष्ट्रकूटों के मंदिरों की विशेषताएं बताएं। देखिए इन मंदिरों की विशेषताओं में इनके मंदिर, पहली विशेषता कि जो राष्ट्रकूटों के मंदिर हैं, इनके मंदिर जो होते हैं शैल उत्खात हो, यानी कि शैलों को काट करके बनाए गए हैं और ये एकाश्म है, अर्थात एक ही पत्थर को काट करके पूरा मंदिर बनाया जाता था। राष्ट्रकूट शासकों ने जो मंदिर बनवाए हैं एक ही पत्थर को काट करके पूरा मंदिर बनाए जाते थे। इसमें द्रविड़ मंदिर की सारी विशेषताएं परिलक्षित होती हैं, द्रविड़ शैली में मंदिर बने होते हैं। ये मंदिर एक ऊंची जगती या अधिष्ठ-, अधिष्ठान पर स्थित हैं। ये विशेषताएं हो गई राष्ट्रकूटों की मंदिरों की। प्रागैतिहासिक चित्र कैसे बनाए जाते थे? तो प्रागैतिहासिक चित्र मात्र रेखाओं के माध्यम से बनाए जाते थे। दो या तीन रेखाओं के माध्यम से मानव की आकृतियां बना दी जाती थीं। तो रेखाओं के माध्यम से चित्रकारी ये आपको प्रागैतिहासिक काल में देखने को मिलेगी। तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में प्रागैतिहासिक चित्र किन किन स्थानों को प्राप्त हुए हैं? तो मध्य प्रदेश को खास करके रायगढ़, जब, जब कूपर, रीवा, पन्ना, सागर, पंचमढ़ी, भोपाल, ग्वालियर, इन सभी स्थानों में से प्रागैतिहासिक चित्र प्राप्त हुए हैं जो कि चित्रात्मक शैली में है, मतलब रेखा चित्रात्मक शैली में। उत्तर प्रदेश के प्रागैतिहासिक चित्र किन किन स्थानों से प्राप्त हुए हैं? तो उत्तर प्रदेश में मिर्जापुर से, बनारस से, बांदा से और हुमायूं, मतलब बदायूं, हुमायूं जिलों से प्रागैतिहासिक प्राप्त हुए हैं तमाम सारे चित्र। पैंसठ नंबर प्रश्न, प्रागैतिहासिक गुफा चित्रों से कितने भागों में विभाजित किया जा सकता है उसको? तो प्रागैतिहासिक गुफा चित्रों को एक प्रकार से पांच भागों में बांट सकते हैं। पहला है स्वाभाविक, मतलब जो है स्वाभाविक, दूसरा है शैलीबद्ध, तीसरा है अलंकृत, चौथा है परंपरागत और पांचवा है प्रचलित। तो ये सब एक प्रकार से चित्रों के पांच प्रकार हैं। छियासठ नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका, पंचगढ़ी चित्रकला के बारे में क्या जानते हैं आप? पंचगढ़ी चित्रकला के बारे में संक्षेप में बताएं। तो मध्य प्रदेश में पंचमढ़ी के बहुत ही विकसित चित्र प्राप्त हुए हैं। यहाँ की एक गुफा से बकरी चराते हुए चरवाहे, शहद इकट्ठा करते हुए व्यक्ति तथा गाय चराने वाले व्यक्तियों का चित्र आपको दिखेगा। कहाँ से? पंचमढ़ी चित्रकला से, ठीक है। अगला प्रश्न सड़सठ नंबर, मध्य प्रदेश के होशंगाबाद की आ-, आदमगढ़ की कला के बारे में क्या जानते हैं? यहाँ की चित्रकला में भैंसे का शिकार दिखाया गया है। इसके खिलाड़ी मतलब शिकारी घोड़े पर हाथी, मतलब घोड़े पर हाथी पर बैठ करके जंगल में शिकार कर रहे थे और कुछ शिकारी जो है वो पैदल भी एक प्रकार से चित्र दिखाए गए इस चित्र में, और जो एक प्रकार से मध्य प्रदेश के होशंगाबाद की जो आदमगढ़ की कला है उसमें।
अड़सठ नंबर क्वेश्चन से प्रागैतिहासिक चित्रकला में किन धार्मिक चित्रों का चित्रण हुआ है? तो धार्मिक दृष्टि से पूजा के अनेक चित्र आपको मिले हैं प्रागैतिहासिक काल से, जिसमें स्वास्तिक का चिन्ह मिला है, चक्र का चिन्ह मिला है, त्रिकोण मिला है, त्रिशूल मिला है। ये सब हिंदू धर्म के एक प्रकार से चीज़ें आपको दिखाई पड़ती हैं। इन सभी का चित्रण भी तत्कालिक चित्रकला में दिखाई पड़ते हैं, जो कि एक प्रकार से हिंदू धर्म को एक प्रकार से इंगित करते हैं, सनातन धर्म की बात करते हैं। <coughs> उनहत्तर नंबर क्वेश्चन आ चुका है, सैंधव मूर्ति कला का वर्णन कीजिए। मूर्ति कला की विशिष्टता का परिचय देने वाली अनेक पाषाण, ताम, तांबे की पाषाणों को मृण्मयी और मिट्टी की तमाम मूर्तियां आपको मिली हैं सैंधव सभ्यता से। समस्त मूर्तियों को दो वर्गों में बांटा गया है जा सकता है। पहले वर्ग के अंतर्गत उन मूर्तियों को रखा जा, जा सकता है जो धार्मिक मान्यताओं के रूप में उपास्य थीं, और दूसरे वर्ग के अंतर्गत उन मूर्तियों को आप रख सकते हैं जो सामान्य आकृतियों से रिलेटेड हैं। ठीक है, तो ये मूर्तियां एक प्रकार से सैंधव मूर्तिकला का वर्णन करती हुई प्रतीत होती हैं। सत्तर नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है, सैंधव काल में मूर्ति बनाने की कितनी शैलियाँ प्रचलित थीं? धातुओं को गर्म करके सांचों में ढाल करके बनाते थे, मतलब धातुओं को गर्म करके सांचों में ढाल करके, इसके अलावा एक प्रकार से उस पर ठप्पा लगा करके मिट्टी की मूर्ति, मूर्तियों से अग्नि में मतलब मिट्टी की मूर्ति बना करके उसको आग में तपाते थे और उस पक्की हो जाती थी, तो ये मूर्ति बनाने का तरीका। इसके अलावा छेनी हथौड़ी लेकर के पत्थर को काट छाट करके उसको कटाई छटाई करके पत्थर को तड़ा तराश करके मोहनजोदाड़ो से मिट्टी की ऐसी तमाम मूर्तियां आपको प्राप्त हुई हैं जो कि पत्थरों से भी काट करके बनाई गई। इकहत्तर नंबर प्रश्न है, सैंधव कला की किन्हीं दो विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो सैंधव कला में आप देखते पहला है हड़प्पा संस्कृति की कला सरल और उपयोगिता इसकी प्रधान है। हड़प्पा की कला सौंदर्य और मौलिक रचना के प्रकाश अवलोकित भी हैं यहाँ पर। बहत्तर नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न क्या है भैया, मौर्यकालीन मूर्ति कला का वर्णन कीजिए। इस समय के मूर्तिकारों ने जो मूर्तियां बनाई हैं उनमें कुछ मिल मतलब कुछ मिल गई हैं जिनको देखने से पता चलता है कि इन मूर्तिकारों ने मनुष्य, नारी, देवी देवताओं और राजाओं के अतिरिक्त फूल, फल, पशु पक्षी और इन सभी की भी मूर्तियां बनाई हैं जो एक प्रकार से अपना जोड़ रखती हैं और अपना एक प्रकार से महत्व रखती हैं। ठीक है, तिरपन तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, मौर्यकालीन मूर्तियों के कितने रूप हैं? तो पहला रूप है इसका उभारदार मूर्तियाँ, जो इस प्रकार की मूर्तियाँ होती हैं जो उभरी हुई शकल में बनी हुई होती हैं। पटना में, इलाहाबाद में, मथुरा में, इन सभी संग्रहालयों में आप जाएंगे तो ये ऐसी मूर्तियाँ आपको देखने को मिल जाएंगी उभारदार। दूसरी होती थी चपटी मूर्तियाँ। इस समय चपटी मूर्तियाँ भी बना करती थीं, कौन किस समय? मौर्य काल में। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप लोग देखने का प्रयास करेंगे। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है भैया, प्रश्न है मौर्यकालीन मूर्ति बनाने की सामग्री का वर्णन कीजिए। तो इस काल में मूर्तियां बनाने के लिए नरम पत्थर, मिट्टी, हाथी दांत, पशुओं के सींग, अनेक प्रकार की धातुएं जैसे सोना, चांदी, कांसा, पीतल, इन सभी का प्रयोग किया जाता था। सोने की मूर्तियां तो हमें इस काल की प्राप्त हो गई हैं और इस काल में लकड़ी की मूर्तियां भी बना करती थीं, ठीक है, ऐसा बताया जाता है मौर्य काल के दौरान। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है, मौर्यकालीन मूर्तियों की किन्हीं दो विशेषताओं का वर्णन कीजिए।
तो पहली विशेषता है मौर्य काल की मूर्तियों में कहीं पर भी भद्दापन, मोटापन, बेढंगापन दिखाई दे, नहीं देता है और हर काम में बारीकी और समानता दिखाई पड़ती है। ये विशेषता है मौर्य काल की मूर्तियों की, ये बात आप ध्यान रखेंगे। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, सैंधव सभ्यता में पाषाण की मूर्ति बताएं। सैंधव सभ्यता, सैंधव सभ्यता में पाषाण की मूर्ति की अगर बात की जाए तो सैंधव सभ्यता में पाषाण मूर्ति कम मिलने के दो कारण हैं। पहला कि हड़प्पा, एक मतलब दो कारण बताएं तो पहला कारण है हड़प्पा तथा मोहनजोदाड़ो तथा अन्य साधनों पर पत्थरों का अभाव था, इसी कारण से क्या हो चुकी ये सब एरिया जो है वो पत्थरों की एरिया नहीं रही है, इसी कारण से वहाँ पर नहीं बने। इसके अलावा पाषाण मूर्तियाँ अधिक संख्या में मिट्टी के नीचे दबी हुई हैं, तो ऐसा प्रतीत होता है कि ये इसलिए नहीं मिली। अ, अगला प्रश्न है सतहत्तर नंबर, सिंधु घाटी सभ्यता की मूर्तियों का वर्गीकरण कीजिए। विद्वानों ने सिंधु घाटी सभ्यता की जो मूर्तियां हैं उनको कई समूहों में बांटा है, बेसिकली तीन समूहों में। पहला है पाषाण मूर्तियाँ यानी जो पत्थर से बनाई गई हैं, दूसरी मूर्तियाँ जो एक प्रकार से मृण मूर्तियाँ हैं, और तीसरी धातुएं मिट्टी की मूर्तियाँ, और तीसरी धातुओं की मूर्तियाँ। ठीक है, अठहत्तर नंबर क्वेश्चन से मथुरा शैली की जैन मूर्तियों की किन्हीं तीन चार मतलब तीन चार विशेषताओं के बारे में बताएं। तो पहली बात, मूर्तियाँ भावपूर्ण है मथुरा शैली की, और दूसरी बात दो वस्त्र धारण किए हुए हैं, ठीक है, मतलब कि वस्त्र धारण किए हुए मूर्ति बनाई गई है। उससे पहले मूर्ति बनाने की में वस्त्र नहीं पहनती थी, वैसे मूर्ति बना देते थे। तीसरा, वस्त्र शरीर से चिपके हुए हैं। चौथा, अग्रभाग का उभार अधिक है। ठीक है, तो ये एक प्रकार से मूर्तियाँ बनाई गई हैं। ये एक प्रकार से मौर्य काल मथुरा कला शैली की मूर्तियाँ हैं। ठीक है, सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, उन्यासी नंबर क्वेश्चन आ चुका है, मथुरा शैली की मूर्तियों में कोई दो दोष बताएं। तो पहला दोष यह है कि मथुरा शैली को मूर्तियों में मतलब आध्यात्मिक भावना का हल्का सा अभाव है जो आंखों में तिनके के समान खटकता है। दूसरी, कुछ मूर्तियों की तराश में सुंदरता की छाप कम है। तो ये एक प्रकार से दो दोष है मथुरा शैली की। अस्सी नंबर क्वेश्चन से हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियों की किन्हीं चार विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियों की विशेषताओं की अगर बात की तो पहली बात यह है कि हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियाँ भावपूर्ण होती हैं। दूसरी विशेषता, इस प्रकार की मूर्तियों में सुंदरता की छाप है। तीसरी, इस तरह की मूर्तियों में आध्यात्मिक भावनाओं की भी छाप दिखाई पड़ती है। चौथी बात, ठीक अनुपात से बनाई गई हैं जिसके कारण से वे सुंदर दिखाई पड़ती है। मतलब कि ऐसा नहीं कि भाई उनका पैर लंबा बना दिया गया और सर छोटा बना दिया गया, सर पैर स्ट्रक्चर पूरा का पूरा सब एकदम से फिट बनाया गया है, ये हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियों में। ठीक है, आगे देखेंगे इक्यासी नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। <coughs> प्रश्न इंपॉर्टेंट है, मथुरा शैली की जैन मूर्तियों की विशेषताएं बताएं। तो मथुरा शैली की जो जैन मूर्तियां हैं उनकी विशेषताएं निम्नवत हैं। पहली है मूर्तिकला भावपूर्ण है, ये भी जैन धर्म की भी। दो वस्त्र धारण किए हुए हैं और इसके अलावा वस्त्र शरीर से चिपके हुए हैं। अग्रभाग भाव जो है वो उभार है, उस पर अधिक उभार है। और पांचवी बात, रेखाएं उभारदार हैं, उनमें पक्कापन है, अर्थात जोरदार एक प्रकार से रेखाएं हैं। तो ये मथुरा शैली की जो जैन मूर्तियां हैं वो इस विशेषताओं को धारण किए हुए हैं। बयासी नंबर पर से मथुरा शैली की जो बौद्ध मूर्तियां प्राप्त हुई हैं उनमें क्या है विशेषता।
तो बुद्ध और बोधिसत्व प्रतिमाएं देखने को मिलती है, पहली विशेषता। दूसरी बात, ये मूर्तियाँ पूरे कद की हैं या पद्मासन पर बैठी हुई हैं, तब पूरे कद की भी यानी खड़े पोज में भी और पद्मासन मुद्रा में बैठे, जैसे जो ऋषि मुद्रा, ऋषि वगैरह बैठे रहते हैं, महात्मा बुद्ध जो है वो पद्मासन में हमेशा बैठते थे, यानी कि पलथी उलथी मार करके, तो होता है एक प्रकार, तो पद्मासन में बैठी हुई दिखाई गई है। पूर्व जन्म की घटनाएं भी मूर्ति रूप में देखने को मिलती हैं। मूर्ति के स्थान पर इनको रेखांकित मतलब रेखा चित्र एक प्रकार से किया गया है। तिरासी नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। तिरासी नंबर पर से मथुरा शैली की विशेषताएं बताएं। मथुरा शैली की विशेषताओं की अगर बात की जाए तो इस शैली की मूर्तियों में जो है धन जो है पात्रता तथा भौतिकवादिता को उभारा गया है, जो इस शैली की एक विशेष विशेषता भी कही जा सकती है। दूसरी बात, मथुरा शैली की मूर्तियों में गंधार मूर्ति कला के भावों की छाप भी दिखाई पड़ती है। गंधार में मतलब गंधार शैली और मथुरा शैली लगभग समांतर शैलियाँ रही हैं, तो दोनों में एक दूसरे की विशेषताएं देखने को मिलती हैं। चौरासी नंबर प्रश्न है, गंधार कला का प्रमुख विषय क्या है? गंधार शैली का प्रमुख विषय था बौद्ध धर्म की मूर्तियों को बनाना, जिनको यूनानी देवी देवताओं के आधार पर बनाया गया है। यानी यूनान से जो यूनान में जिस तरीके से मूर्तियां बनती थी उसी के आधार पर एक प्रकार से बौद्ध धर्म की मूर्तियां बनाई गई गंधार शैली में। अतः गंधार शैली का विषय भारतीय है और इस शैली के मूर्तिकारों को अपनी कल्पना से काम नहीं लेना पड़ा, क्योंकि उन्होंने उन्हीं कथाओं को मूर्ति का रूप दे दिया जिनका वे अभ्यास ज़्यादा कथाओं में कर चुके थे। अतः भारत में यह विषय लोकप्रिय भी रहा, चूँकि इसमें जो शैली थी वो एक प्रकार से दूसरी थी, विदेशी शैली थी और कथाएं अपने यहाँ की थी। पचासी नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न, गंधार कला से आप संबंधित दो केंद्रों के नाम बताएं। तो गंधार कला संबंधित दो केंद्र, पहला है अफगानिस्तान और दूसरा तक्षशिला। छियासी नंबर क्वेश्चन से गंधार मूर्तिकला की दो विशेषताएं। पहली विशेषता, अनेक मूर्तियों में सिर के चारों तरफ सादा प्रभामंडल आपको दिखने को देखने को मिलता है, यानी कि प्रभामंडल मतलब बुद्ध के पीछे जो है, महात्मा बुद्ध के पीछे ऐसे, जैसे भगवान जब कहीं पर आते हैं तो उनके पीछे ऐसे नाचता रहता है जो चक्र टाइप का, उसी को आभा मंडल बोलते हैं, ठीक है। दूसरी बात, गंधार शैली की बहुत सी मूर्तियाँ जो पत्थर को काट करके बनाई गई हैं तो वो एक प्रकार से हैं, और पेशावर, तक्षशिला, लाहौर और काबुल के संग्रहालयों में आप ऐसी मूर्तियों को देख पाएंगे। सतासी नंबर क्वेश्चन से गंधार मूर्तियों को भारतीय मूर्तियों से अलग करने वाले तत्व बताइए। तो पहला तत्व है पलक तथा भौहों में से में मथुरा शैली की मूर्तियों में भारतीय छाप दिखाई पड़ती है, परंतु गंधार शैली में अगर देखेंगे तो गंधार शैली में मूर्तियों में भारतीयपन दिखाई नहीं देता है, मूर्तियों में यूनानीपन दिखाई पड़ता है। यानी गंधार शैली की अगर बात की तो ये विदेशी शैली प्रभावित है उस पर, और जो मतलब कि जो मतलब ये शैली है अपनी शैली क्या बोलते हैं उसको, मतलब कि मथुरा शैली, तो मथुरा शैली जो है उस पर भारतीय एक प्रकार से शैली का प्रभाव है, यानी भारतीय शैली, मथुरा शैली और यूनानी शैली एक प्रकार से भारतीय कथाओं को एक प्रकार से आधार बना करके जो मंदिर मतलब वो मूर्तियाँ बनाई गई वो गंधार शैली। दूसरी विशेषता, दूसरा अंतर, मथुरा शैली में जो अलंकार है उन पर भारतीय छाप है, परंतु गंधार मूर्तिकला शैली की मूर्तियों ने अलंकार को रूढ़ापन बताया है और अलंकार ज़्यादा नहीं किया है, जिसके कारण से सुंदर दिखाई नहीं देती हैं। ठीक है, तो गंधार मूर्तिकला शैली जो है उतना सुंदर नहीं दिखाई देती है जितना ज़्यादा दिखाई सुंदर देती है मथुरा कला शैली की मूर्तियाँ। अठासी नंबर क्वेश्चन आ चुका है, गंधार मूर्तियों की विधियाँ बताएं। देखिए, इन मूर्तिकारों ने अपनी मूर्तियों को निम्नलिखित विधियों के सहारे बनाया था। पहली बात, गढ़ करके मूर्ति बनाने की विधि थी, पहले गढ़ लेते थे उसको सांचे में, उसके बाद में बनाते थे। दूसरी बात, तराश करके मूर्ति बनाने की विधि थी, यानी कि पत्थर को काट करके छीनी हथौड़ी से मार मार करके उसको काट करके बनाते थे। तीसरी, सांचों में के द्वारा मूर्ति बनाने का तरीका, सांचों में ढाल देते थे, एक सांचा बनाते थे पहले और उसी सांचे में मटेरियल डाल देते थे और उसके बाद में फिर उसको सुखा लेते थे, तो इस तरीके से। चौथा था कुंडली के द्वारा मूर्ति बनाने का ढंग। पांचवा है ठोस विधि के द्वारा, और अगला है आपका खोद करके मूर्ति मूर्ति बनाने की विधि। ठीक है, पर्वत है कोई, उस पर खुदाई करके बना दी गई। इसके अलावा चाक के द्वारा मूर्ति बनाने की विधि भी फेमस थी। तो इस तरीके से चाक के द्वारा मतलब कि जो एक प्रकार से घुमा करके जो चाक से दिवाली या घड़ा वड़ा बनता है, तो उसी तरीके से। ठीक है, नवासी नंबर क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न गंधार शैली के पतन के कारणों का उल्लेख कीजिए। पहला कारण ये रहा, गंधार मूर्तिकला मथुरा शैली के मुकाबले में ठहर नहीं सकी। भारत में उसका पतन होने लगा क्योंकि उसमें अशारीरिक सौंदर्य का अभाव था। इस आधार पर अंतरों के कारण से गंधार शैली क्योंकि भारत को उतना क्योंकि मतलब भारत को उतना क्योंकि प्रभावित नहीं किया जितना कि उसने कि चीनी, तुर्किस्तान, चीन, जापान और कोरिया को प्रभावित किया। इसीलिए एक प्रकार से गंधार शैली एक प्रकार से पतन हो गई, क्योंकि गंधार शैली भारतीयता उसमें कम थी और विदेशीयता ज़्यादा थी, इसीलिए एक प्रकार से भारत में ना टिक सकी। डॉक्टर आर सी मजूमदार कहते हैं कि यह मूर्ति शैली भारत के अंत में प्रवेश न पा सकी और भारतीय कला के उत्तरकालीन विकास में इसका कोई हाथ ना था, किंतु भारत के बाहर गंधार कला ने महान सफलता प्राप्त की, क्योंकि यह पूर्वी चीनी, तुर्किस्तान, मंगोलिया, चीन, कोरिया, जापान में जो बौद्ध कला है वहाँ पर आप देखेंगे तो ये एक प्रकार से गंधार कला का प्रभाव वहाँ पर आपको दिखाई पड़ेगा। ठीक है, लेकिन भारत में इसका उतना ज़्यादा प्रभाव नहीं रहा। क्लियर, आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन से नब्बे नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। नब्बे नंबर क्वेश्चन आ चुका है, गुप्तकालीन मूर्तियों की दो विशेषताएं बताएं। तो पहली विशेषता है कि गुप्तकालीन मूर्तियां पूर्ण रूप से भारतीय हैं, और दूसरी बात इनके विषय तथा टेक्निक जो है वो दोनों मतलब ये सब भारतीय ही हैं। ये दो ही विशेषताएं गुप्तकाल की मूर्तियों की। इक्यानवे नंबर प्रश्न है, गुप्तकालीन जैन धर्म की मूर्तियों का विवेचन कीजिए। तो गुप्तकाल के मूर्तिकारों ने जैन धर्म से संबंधित मूर्तियां भी बनाई हैं जो देखने के योग्य हैं। कुछ महत्वपूर्ण मूर्तियों का वर्णन एक प्रकार से निम्नलिखित है। जैसे पहला, जैन तीर्थंकरों की मूर्तियाँ।
इस समय जैन तीर्थंकर मतलब जैन धर्म के तीर्थंकरों की मूर्तियाँ बनी हैं जो दर्शनीय हैं। महावीर स्वामी जो कि चौबीसवें तीर्थंकर थे एक प्रकार से जैन धर्म के, उनका खड़ी तथा बैठी दोनों मुद्रा में मूर्ति आपको मिलेगी एक प्रकार से इस दौरान गुप्त काल में। इसके अलावा मथुरा और गोरखपुर जनपदों में जैन तीर्थंकर महावीर स्वामी की मूर्तियाँ भी आपको देखने को मिलती हैं, जिनमें उनमें पद्मासन लगाए हुए, पद्मासन मतलब कि एकदम से तपस्या की मुद्रा में बैठे हुए हैं, ठीक है, दिखाया गया है उन मूर्तियों में, ठीक है। आगे देखते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। बानबे नंबर क्वेश्चन आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे। प्रश्न आपका बानबे नंबर क्वेश्चन है, गुप्त काल में ब्राह्मण धर्म की मूर्तियाँ कौन कौन सी थीं? तो ब्राह्मण धर्म की कुछ मूर्तियाँ थीं, जैसे कि अहिछत्र पार्वती की मूर्ति, दूसरा गोवर्धन कृष्ण की मूर्ति, तीसरा सूर्य की मूर्ति, ठीक है, चौथा बारह भगवान की मूर्ति। बारह भगवान तो जानते होंगे आप, सूकर वाले, सूर्य भगवान की मूर्ति, गोवर्धन पर्वत को उठाए हुए कृष्ण भगवान जो अपनी कनिष्ठ अंगुली पर उठाते हैं वो मूर्ति। इसके अलावा कृष्ण लीला संबंधी अनेक मूर्ति मिली है, कार्तिकी की मूर्ति मिली है, कृष्ण जी की मूर्ति प्राप्त हुई है, बलदेव जी की मूर्ति मिली है, इसके अलावा नारायण स्वामी की मूर्ति मिली है, ठीक है, स्वामी नारायण की मूर्ति मिली है। तो इस तरीके से ब्राह्मण धर्म की जो मूर्तियाँ हैं, हिंदू धर्म की मूर्तियाँ, वो गुप्त काल में बहुत ज़्यादा मिली हैं। इसके अलावा गुप्तकालीन वास्तुकला की दो विशेषताएं बताएं। पहली विशेषता यह है कि मंदिरों का निर्माण ऊंचे चबूतरे पर किया गया है, जिनके चारों ओर सीढ़ियाँ हैं, और दूसरा मंदिरों का शीर्ष समतल पर कहीं कहीं शिखरयुक्त भी है। तो ये चीज़ें थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसके अलावा चौरानबे नंबर प्रश्न है, गुप्तकालीन चित्रकला के प्रमुख केंद्रों का वर्णन कीजिए। तो पहला, बौद्ध चित्रकला शैली के चित्रों के गुप्तकालीन चित्र हमें निम्नलिखित स्थानों पर मिलते हैं। पहला, अजंता की गुफाओं, अजंता की गुफा खास करके अजंता की गुफा नंबर दस, गुफा नंबर सोलह, गुफा नंबर सत्रह में आप देखेंगे तो आपको बौद्ध धर्म की चित्रकला मिलेगी, बौद्ध शैली की जो है चित्रकला मिलेगी। दूसरा, एलोरा की जो गुफाएं हैं वहाँ पर। तीसरा जो एक प्रकार से, तीसरा जो एक प्रकार से मैं बताऊँ आपको, तीसरा बाघ की जो गुफाएं हैं, बाघ की गुफाएं उसमें आपको मिलेंगी, ठीक है। तो बाघ <coughs> बाघ की गुफाएं, <coughs> इसके अलावा बादामी की गुफाएं, ठीक है, और सित्तलवासन की गुफाएं जो है, सित्तनवासल की गुफाएं, ठीक है, ये भी गुफाएं, ये सब एक प्रकार से क्या हैं, ये सब गुफाएं भैया गुप्तकालीन वास्तुकला की एक प्रकार से विशेषताओं में, मतलब गुप्त कला की चित्रकालीन विशेषताएं हैं जो कि विभिन्न धर्मों से संबंधित हैं, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो इस तरीके से आप लोगों ने बहुत सारे प्रश्नों को देखा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखेंगे। ओके, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Good night, I love you. चलें फिर आपका पेपर अच्छा हो, यही मैं प्रार्थना करूँगा आप सभी भगवान से कि आपका पेपर बहुत अच्छा हो, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।